स्वागत है आप सभी का Unacademy के let's crack UPSC CSE Hindi के चैनल में। हम लोग इस चैनल के माध्यम से भारतीय कला एवं संस्कृति का अध्ययन कर रहे हैं और भारतीय कला एवं संस्कृति का अध्ययन हम लोग NCERT के रूप में कर रहे हैं। हम लोग कक्षा 11 की NCERT का अध्ययन कर रहे हैं और इसमें आज हम लोग चौथी यूनिट में पहुंच चुके हैं। तो अभी तक तो मुख्यतया हम कला के रूप में जो कला की विभिन्न शैलियां हैं, चाहे वो मूर्ति कला हो, चाहे वो चित्रकला हो, इन पक्षों का अध्ययन कर रहे हैं। लेकिन आज की यूनिट में जो भारतीय वास्तुकला की स्टाइल है, जो भारतीय स्थापत्य कला के महत्वपूर्ण बिंदु हैं, इनका भी हम लोग अध्ययन करेंगे। और आज की क्लास इसलिए भी आप लोगों के बीच में महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें अजंता, इसमें एलोरा, इसमें एलिफेंटा, ये जो महत्वपूर्ण स्थान हैं और इनकी जो स्थापत्य या चित्रकला की प्रमुख शैलियां हैं, इनकी उपयोगिता क्या है, इसका हम लोग अध्ययन करेंगे। इससे पूर्व Unacademy के बारे में कुछ आधारभूत बातों को हम लोग जानते हैं। तो ये देश का सबसे बड़ा ऑनलाइन का चैनल है। यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे चार आधारभूत सुविधाएं आपको मिलती हैं। यहाँ पे डेली लाइव क्लासेस की सुविधा मिलती है। इसके अलावा स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज और शेड्यूल मिलता है आपको। लाइव टेस्ट और क्विज की सुविधा मिलती है। अनलिमिटेड एक्सेस की सुविधा मिलती है। ये चार आधारभूत सुविधाएं हैं। इसके अलावा यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे देश के बड़े बड़े विशेषज्ञ, इसमें मृणाल पटेल जी, रोमन सैनी जी शामिल हैं, अन्य विशेषज्ञ इसमें शामिल हैं, इनका आपको मार्गदर्शन मिलेगा। यहाँ पे UPSC प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, UPSC ऑप्शनल पेपर, समसामयिकी, NCERT का अध्ययन करवाया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे दो तरीके का सब्सक्रिप्शंस है। यह जो सब्सक्रिप्शंस है यह सामान्य अध्ययन के परिप्रेक्ष्य में है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। आप लोग अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से Unacademy के लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको गेट सब्सक्रिप्शंस का ऑप्शन आएगा, इसमें आप लोगों को UPSC गोल सेलेक्ट करना होगा।
इसके बाद में आपको प्लस कोर्स पे क्लिक करना होगा। यह आपको छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने, छत्तीस महीने के रूप में मौजूद है। इसकी फ़ी भी यहाँ पे मेंशन है। यहाँ पे नीचे हैव ए रेफरल कोड में आपको हमारा रेफरल कोड मेंशन करना है। हमारा रेफरल कोड है S A N J double E V और इसे अप्लाई करना है। इसे अप्लाई करेंगे तो जो भी फ़ी यहाँ पे मेंशन है, इस फ़ी में आपको 10% की कटौती मिलेगी, यानी छूट मिलेगी। इसी तरीके से आइकोनिक Subscription है, यह आपको 12 महीने, 24 महीने, 36 महीने के रूप में मौजूद है। इसमें भी आप लोग हमारे रेफरल कोड का प्रयोग करें S A N J double E V, इसको आप लोग अप्लाई करें। फलतः आपको इस फी में भी 10% की छूट मिलेगी। ये सामान्य अध्ययन से संबंधित दोनों कोर्स है। इसके बारे में यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि जो आइकोनिक कोर्स है, आइकोनिक कोर्स की खास विशेषता यह है कि इसमें आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगा, टेस्ट एनालिसिस मिलेगा, स्टडी प्लानर यहाँ पे रहता है, study planner, study material, expert guideline आपको मिलेगा। इसके अलावा जो प्लस कोर्स है, प्लस कोर्स में live class, weekly test, unlimited access और ये स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, ये सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं। बहुत ही आधारभूत कोर्स हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स हैं। इसके अलावा यहाँ पे ऑप्शनल पेपर का भी Subscription है। ये आपको एक महीने, छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने, छत्तीस महीने के रूप में मौजूद है। इसमें भी आप लोग यहाँ पे हमारे referral code S A N J double E V का प्रयोग करें। इसमें भी आपको दस प्रतिशत फी में छूट मिलेगी। इसके अलावा UPSC CSE optional combo भी है यहाँ पे, ये बारह महीने के रूप में मौजूद है, चौबीस महीने के रूप में, छत्तीस महीने के रूप में मौजूद है। इसमें भी हमारे रेफरल कोड का प्रयोग करें आप लोग, S A N J double E V हमारा रेफरल कोड है। और UPSC टेस्ट सीरीज़ आप लोगों के परिप्रेक्ष्य में ये तेरह मार्च से शुरू हुई है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारी हेल्प मिलेगी, सहायता मिलेगी। Unacademy ने सत्रह मार्च से UPSC के परिप्रेक्ष्य में कई बैचों को, नए नए बैचों को प्रारंभ किया है, complete UPSC के बैचों को प्रारंभ किया है। यहाँ पे वन ईयर का बैच है, टू ईयर का बैच है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। NCERT का स्पेशल बैच है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको कॉम्बैट सीरीज भी आपको मिलेगी और यह कॉम्बैट सीरीज इस बार है आपको 21 मार्च को है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें भी आप लोग हमारे referral code S A N J double E V को अप्लाई करके ही, और ये सुबह ग्यारह बजे से है, इसमें भाग लें आप लोग। तो ये Unacademy की कुछ खास बातें रहीं, कुछ प्रमुख बातें रहीं। अब आते हैं हम लोग अपने आज के चैप्टर पर। ये Unacademy की कुछ खास बातें रहीं।
हम लोग पहुंचते हैं। तो स्वागत है पुनः आप सभी लोगों का, पूरी तरीके से आप लोग तैयार हो जाइए। हम लोग भारतीय कला और स्थापत्य में मौर्योत्तरकालीन जो प्रवृत्तियां हैं उन लोगों को देखेंगे। इसी तरीके से मुख्य परीक्षा का यही लाइन आपके सामने प्रश्न आ सकता है। भारतीय कला और स्थापत्य में मौर्योत्तरकालीन क्या प्रवृत्तियां दिखाई पड़ती हैं, स्पष्ट कीजिए। सीधे इसी टाइटल का भी प्रश्न आप लोगों के बीच में आ सकता है, तो बिल्कुल सतर्क होके आप लोगों को इसका अध्ययन करना है, तो आप लोग तैयार हो जाइए। पढ़ते हैं हम लोग भारतीय कला एवं संस्कृति को। ये आपके बीच में चौथी यूनिट है। निरंतर हम लोग एक एक यूनिट का अध्ययन कर रहे हैं, कोई भी यूनिट आप लोगों के बीच में छूटी नहीं है। तो तैयार हो जाइए। पुनः आप सभी लोगों का आज की क्लास में स्वागत है। पढ़ते हैं इसको, मन से पढ़ते हैं, एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा आप लोगों का। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भारतीय कला एवं संस्कृति में चौथी यूनिट है, कक्षा ग्यारह की NCERT का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। शुरुआत करते हैं, एक एक पक्षों का अध्ययन करेंगे। आप लोग कॉपी कलम भी अपने साथ में रखिए, कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट को नोट भी करते रहिए। मैं इशारा करूंगा, आप लोग नोट करते रहिए, बता दूंगा आपको, रिमाइंड भी करवा दूंगा सारी चीज़ों को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं। एक कॉपी कलम जरूर अपने पास आप लोग रखिए, जिससे थोड़ा सा कुछ खास खास बातों को आप नोट करते रहिए और उसका बाद में शाम को सोने से पहले अपना रिवीजन भी कर लीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी के बाद अनेक शासकों ने विशाल अनेक शासकों ने विशाल मौर्य साम्राज्य में दूसरी शताब्दी की बात चल रही है, दूसरी शताब्दी की बात चल रही है। अनेक शासकों ने विशाल मौर्य साम्राज्य में अलग अलग हिस्सों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। इसका मतलब आप लोग समझ रहे हैं, यहां पे शताब्दी की बात चल रही है, ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी के बाद, यानी मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद। जो आपका मौर्य साम्राज्य है, आप लोग देखते होंगे कि वो चंद्रगुप्त मौर्य उसे स्थापित करता है और जो अंतिम मौर्य शासक है बृहदत्त है। तो मौर्य शासकों के पतन के कई पक्ष हैं, उसको हम लोग इतिहास में पढ़ते हैं कि फला फला कारण है, लेकिन यहाँ पे इसलिए हम आपको बता रहे हैं क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो मौर्य कालीन शासक हैं या जो विशाल मौर्य साम्राज्य है, जो अखिल भारतीय मौर्य साम्राज्य है प्राचीन भारत का, जब उसका डाउनफॉल हुआ तो भारत में छोटे-छोटे साम्राज्यों का निर्माण हुआ। हालांकि इसमें एक अखिल भारतीय साम्राज्य भी है, गुप्तकालीन साम्राज्य, लेकिन मौर्य काल के बाद में हम लोग मौर्योत्तर काल का अध्ययन करते हैं तो उसमें आप लोग देखेंगे कि भारत में जैसे सातवाहन राजवंश है, शुंग राजवंश है, काण्वा राजवंश है, कुछ विदेशी आक्रांता भी आक्रमण करके भारत पर अपना राज्य स्थापित करते हैं, जैसे शक हैं, कुषाण हैं, पार्थियन हैं, पहलो हैं, ये सब। तो यहाँ पे ये जो छोटे-छोटे राज्य या साम्राज्य स्थापित हो रहे हैं, यही कहा जा रहा है कि इन सभी राजाओं ने जो अखिल भारतीय मौर्य साम्राज्य था उस पर अपना अपना कब्जा स्थापित कर लिया। ठीक, अब इनमें उत्तर भारत में और कहा जा रहा है कि इनमें उत्तर भारत में और मध्य भारत के कुछ हिस्सों में, यही देखिए, चाहे वो उत्तर भारत हो चाहे वो मध्य भारत हो, इसके कुछ हिस्सों में शुंग राजवंश आया, काण्व राजवंश आया, कुषाण राजवंश आया, गुप्त शासकों ने अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। तो ये जो राजवंश आप लोग देख रहे हैं, चाहे वो शुंग हो, चाहे वो काण्व हो, कुषाण हो, गुप्त हो, ये सब राजवंश आपको उत्तर भारत में या मध्य भारत में मिलेंगे। लेकिन इसके अलावा दक्षिणी तथा पश्चिमी भारत में, अगर दक्षिणी और पश्चिमी भारत में आप लोग बात करें तो यहाँ पे आपको सातवाहन, इक्ष्वाकु, आभीर राजवंश आपको मिलेंगे और वाकाटक राजवंश आपको मिलेंगे, जिसका संस्थापक आप लोग देखेंगे कि विंध्य शक्ति था, वाकाटक राजवंश का संस्थापक। इसका जो मुख्य शासक है वो प्रवरसेन है। कौन है मुख्य शासक? प्रवरसेन है। इन सबों ने अखिल भारतीय मौर्य साम्राज्य पर अपना राज्य स्थापित कर लिया। संयोग बस आगे देखिए, एक एक लाइन को ध्यान से समझिएगा। अब इन्हीं के द्वारा जो भारत में विभिन्न प्रकार की कलाओं का विकास किया गया, भाई उस इन्हीं का तो हम लोग अध्ययन करेंगे, इन्हीं शासकों द्वारा ही तो कलाओं का विकास किया गया ना, तो इनको जानना बहुत जरूरी है।
जैसे मौर्यकालीन कला का पक्ष आप लोगों ने कल देखा था, आप मौर्योत्तर कालीन कला का पक्ष आज देखेंगे। तो मौर्योत्तर काल में आपको ये राजवंश आपके सामने आ रहे हैं। ये उत्तर भारत के राजवंश हैं, ये मध्यकालीन भारत, ये मध्य भारत के राजवंश हैं और ये दक्षिण भारत के राजवंश हैं। संयोग बस ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी में सनातन धर्म के दो मुख्य संप्रदायों, जो आपका सनातन धर्म है, तो भैया सनातन धर्म आप लोग देखते होंगे, बुद्धिजीवियों के बीच में बैठते होंगे तो कई बार लोग कह देते होंगे कि हम तो सनातन धर्मी हैं। तो सनातन धर्मी होने का क्या मतलब है, कोई बता सकता है क्या है सनातन धर्म? ये भी भारतीय संस्कृति का एक पक्ष है, इसको जानना बहुत जरूरी है। क्या है सनातन धर्म? सनातन धर्म क्या होता है, कई बार आपके सामने आता है। सनातन धर्म का मतलब क्या होता है और क्या है ये सनातन धर्म? तो जो वैदिक धर्म है, जो वैदिक धर्म और कर्मकांड है, उसी को हम लोग सनातन धर्म के नाम से जानते हैं। अब समय समय पे इसका महिमा मंडन किया जाता है, इसको बढ़ा चढ़ा के आपके भारत में प्रस्तुत किया जाता है। वैदिक धर्म को पुनः स्थापना करने की बात की जाती है। जैसे आधुनिक भारत में भी आप लोग देखेंगे तो आपके एक धार्मिक नेता हुए दयानंद सरस्वती, उन्होंने कहा भी था, किसकी ओर लौटो? वेदों की ओर लौटो। और भी अनेक नेता थे धार्मिक जिन्होंने वेदों का पक्ष लिया था, वैदिक कर्मकांड का पक्ष लिया था। तो ये इसी को सनातन धर्म के नाम से जानते हैं। इसके मुख्य धाराएं दो हैं इस समय, दो मुख्य धाराएं इस प्राचीन भारत में आप लोग समझो कि बह रही हैं। दो प्राचीन धाराओं में एक वैष्णव है और एक शैव है। जो वैष्णव धर्म एवं संस्कृति है उसके मुख्य जो देवता हैं वो भगवान विष्णु हैं, और जो शैव धर्म एवं संस्कृति है उसके जो मुख्य देवता हैं वो भगवान शिव हैं, जिनकी पूजा आप लोग करते हैं, जो त्रिकालदर्शी हैं और पूजा करनी भी चाहिए। यहीं से पूजा करने से ही तो आपके हाथों की रेखाएं बदलती हैं। लोग कहते हैं हाथों की रेखाओं को बदला नहीं जा सकता, बदलती हैं, लेकिन बदलेंगी कैसे? आपके कर्म के हिसाब से, आपके एफर्ट के हिसाब से, आपके सोच के हिसाब से। जब आप पूजा पाठ तंत्र मंत्र में विश्वास करेंगे, उसमें आपकी श्रद्धा रहेगी, थोड़ा बहुत आप उसको समय देंगे, लोगों के बारे में अच्छा सोचेंगे, किसी के लिए बुरा नहीं सोचेंगे, तो निश्चित रूप से जो आंखों, जो आपके हाथों की लकीरें हैं वो बदलती हैं, ये स्वाभाविक है। इसी परिप्रेक्ष्य में आप लोग देखते होंगे, बहुत लोगों के बारे में कहानियां सुनते होंगे कि लोग कुछ भी लेकर नहीं आते थे, और जैसे टाटा का ही नाम है, कुछ भी नहीं था उनके पास, किसी और का नाम सुनते होंगे, ये सुनते होंगे कि पाँच रुपये दस रुपये से बिजनेस स्टार्ट किया था और आज वो कहाँ है, तो अपने कर्म की बदौलत। ठीक, तो दो यहाँ पे इस समय सनातन धर्म की शाखाएं हैं, एक शैव है, एक वैष्णव है। ठीक, का भी उदय हुआ था इसी समय।
भारत में ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी के ऐसे अनेक स्थल हैं। कहा जा रहा है कि दूसरी शताब्दी बीसी के भारत में ऐसे अनेक स्थल हैं जिनका उल्लेख करना विषय की दृष्टि से, उल्लेख करना विषय की दृष्टि से उपयुक्त होगा। मतलब इस कालीन कला के परिप्रेक्ष्य में कुछ ऐसे स्थल हैं जिनका उल्लेख करना <coughs> सॉरी काफी उचित होगा। कहा जा रहा है सुषमा स्वराज जी, स्वर्गीय सुषमा स्वराज जो हमारे हमारी प्रखर नेता थी महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में, अभी भाजपा गवर्नमेंट में ही <coughs> कुछ वर्षों पूर्व उनके हाथ में विदेश मंत्रालय था। इसके पहले भी वो कई पदों पर रह चुकी हैं। इसके अलावा भरहुत, तो ये भरहुत नामक जो स्थान है, ध्यान रखना स्थानों को भी पूछ लेता है कि ये कहाँ है। तो विदिशा मध्य प्रदेश का एक जिला है और भरहुत जिला नहीं है, भरहुत एक स्थान है, लेकिन ये एक जिले में स्थित है और वो भी मध्य प्रदेश का एक जिला है। लिख लीजिएगा, सतना जिले में स्थित है। सतना, कटनी और जबलपुर के बीच में यह सतना स्थित है, जहां पे भरहुत स्थित है। ठीक, इसके बाद में बोध गया, तो बोध गया तो आप लोग जानते ही हैं ये कहाँ पे स्थित है, यह बिहार में स्थित है। इसमें कुछ स्थान आपको ऐसे मिलेंगे कि जो कहीं किसी भी पुस्तक में आपको नहीं मिलेंगे, ध्यान उस पर थोड़ा सा ज्यादा केंद्रित करना है। तो बोध गया ये वही स्थान है जहां पे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। किसकी प्राप्ति हुई थी? सत्य की प्राप्ति हुई थी। पीपल के वृक्ष के नीचे यहीं पे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। महात्मा बुद्ध अब तथागत के नाम से जाने गए। वही बुद्ध जिनका नाम सिद्धार्थ था, अब वो महात्मा के नाम से जाने गए। और फिर यहां से उठ के वो सारनाथ पहुंचे, वहां पे फर्स्ट सरमन को डिलीवर्ड किया। इसके अलावा एक स्थान है, इसको आप लोग नोट जरूर कीजिएगा। एक स्थान है जयज्ञ पेट, एक स्थान है जयज्ञ पेट। ये जयज्ञ पेट नामक स्थान आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये भी मौर्योत्तर कालीन कला का प्रतिनिधित्व करता है। इसके अलावा मथुरा तो आप लोग जानते ही हैं, कल यक्ष यक्षिणी की प्रतिमा के रूप में आप लोगों ने अध्ययन भी किया था, चाहे वो पटना का दीदारगंज हो, चाहे उत्तर प्रदेश का मथुरा वृंदावन का एरिया हो। यहां से अगर आप लोग देखोगे तो चाहे वो मौर्य काल हो, चाहे वो मौर्योत्तर काल हो, यहां से यक्ष यक्षिणी की मूर्तियां मिली हुई हैं। कल आप लोगों ने देखा था।
इसके बाद में खंडगिरी और उदयगिरी गुफा, ये ध्यान रखना, ये लिखा है खंडगिरी उदयगिरी, तो कहीं गलती से आप लोग ये मत समझ लेना कि उदयगिरी का मतलब उदयपुर है, ये मत समझ लेना आप लोग। खंडगिरी और उदयगिरी ये पहाड़ियां हैं या गुफाएं हैं, और ये दोनों पहाड़ियां या गुफाएं कहाँ पे स्थित हैं? यह उड़ीसा में स्थित हैं और यह भी मौर्योत्तर कालीन स्थापत्य या कला का प्रतिनिधित्व करती हैं। इसके अलावा भज, ये देखिए एक स्थान आपके सामने आया भज, और ये भज कहाँ स्थित है? यह महाराष्ट्र में पुणे नामक जिले के निकट स्थित है। अच्छा जिला है पुणे। आप लोगों को पता होगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जब अधिवेशन, पहला अधिवेशन बंबई में हो रहा था, तो बंबई में अधिवेशन होने के पूर्व यह कांग्रेस का अधिवेशन पुणे में होना निश्चित हुआ था। लेकिन पुणे में इस समय प्लेग नामक जो बीमारी है, आप लोग देख रहे होंगे 1885 यानी 19वीं शताब्दी के अंतिम दौर में काफी खतरनाक हो चुकी है महाराष्ट्र के क्षेत्र में, और पुणे में कुछ ज्यादा ही है। इसीलिए क्या हुआ कि कांग्रेस का पहला अधिवेशन पुणे में ना होके मुंबई ट्रांसफर हो चुका है और मुंबई के गोकुलदास तेजपाल इंटर कॉलेज में वो अधिवेशन हुआ था। इसके अलावा एक स्थान है पावनी, और ये पावनी नागपुर के निकट है। कहाँ है? नागपुर के निकट है, और ये भी नागपुर भी महाराष्ट्र में स्थित है। ये सारे स्थान कहाँ पे पाए गए हैं? महाराष्ट्र में पाए गए हैं। एक बार रिवीजन करते हैं इसका। जैसे आप लोगों ने देखा कि ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में जब अखिल भारतीय मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया, तो पतन होने के बाद में भारत में, चाहे वो उत्तर भारत हो, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, चाहे वो मध्य भारत हो, चाहे वो दक्षिण भारत हो, यहाँ पे छोटे-छोटे राजवंशों का उदय हुआ। अब इनके कला के विभिन्न साक्ष्य जो मिलते हैं वो कई स्थानों से मिलते हैं, जैसे विदिशा हो गया, जैसे भरहुत हो गया, जैसे बोध गया, जैसे बिहार, जैसे जयज्ञपेट, जैसे मथुरा, जैसे खंडगिरी या उदयगिरी आपने देखा, और जैसे भज देखा, जैसे पावनी देखा। ये कुछ स्थल इसमें से महाराष्ट्र में हैं, कुछ स्थल बिहार में हैं, कुछ स्थल आपके उत्तर प्रदेश में हैं। और आप लोग देखेंगे ये उत्तर प्रदेश का क्षेत्र, ये मध्य प्रदेश का क्षेत्र, ये महाराष्ट्र का क्षेत्र, यही इस समय राजनीतिक गहमा गहमी का क्षेत्र बना हुआ है। और इसीलिए कला एवं स्थापत्य का जो विकास हुआ वो इसी क्षेत्र में हुआ, इसीलिए इसी क्षेत्र के स्थल आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहे होंगे। तो बड़ी शांति से आप लोग समझ रहे हैं, बड़े अच्छे से हमें आप लोग अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब यहाँ पे एक स्थान है आपके सामने, थोड़ा सा अब लोग, आप लोग अब थोड़ा सा और उत्साहित हो जाइए और कंसंट्रेट हो जाइए थोड़ा सा। अब आपके सामने बड़ी ही काम की बात आई है, बड़ा काम का स्थान आया है, भरहुत नामक एक स्थान है, इसी का हम लोग अध्ययन करेंगे। तो अपनी डायरी में आप लोग भरहुत नामक स्थान को नोट कर लीजिए, इसके कुछ मुख्य बिंदुओं को भी नोट करते चलिएगा आप लोग। तो चलिए हम लोग अब भरहुत नामक स्थान को पढ़ते हैं। किसको पढ़ते हैं? भरहुत नामक स्थान को पढ़ते हैं। अगर कहीं कोई दिक्कत होगी तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक। कहीं भी कोई दिक्कत होती है, कुछ भी समझ में नहीं आता है, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई पक्ष आप लोग समझेंगे तो समझ में नहीं आएगा। बस थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिएगा, हर एक बात आपको समझ में आएगी। और इससे जो आपका बेस बनेगा वो किसी भी पुस्तक से नहीं बनने वाला है। यहाँ से प्रश्न भी लाइन टू लाइन आपके एग्जाम में आएंगे, चाहे वो आपका UPSC का एग्जाम हो, चाहे वो स्टेट कमीशन का भी एग्जाम हो। मे बी स्टेट कमीशन को आप फॉलो करते हैं, जैसे यूपी है, जैसे राजस्थान है, जैसे उत्तराखंड है, बिहार पीसीएस है, वहाँ भी आप लोग देखते होंगे कि कुछ प्रश्न ऐसे आ जाते हैं कि लोग खोजते रहते हैं और आके इसी में मिलता है, NCERT में ही मिलता है, और उसका अध्ययन लोग करते नहीं। तो इसका अध्ययन आपको करना है। तो आइए, भरहुत आप लोगों ने हेडिंग लिख ली होगी। अब भरहुत का हम लोग अध्ययन करते हैं। भरहुत, ठीक, भरहुत में पाई गई मूर्तियों में, अब जैसे भरहुत कहाँ है तो आप लोग इसके सामने लिख लीजिएगा, यह मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित है। एक बात आप लिख लीजिए, आइए देखते हैं। भरहुत में पाई गई मूर्तियां, यानी यहां से जो साक्ष्य मिला है कला का, वो मूर्तियों का साक्ष्य मिला है, ठीक। मौर्यकालीन यक्ष और यक्षिणी की प्रतिमाओं की तरह दीर्घाकार लंबी हैं। यहां से जो मूर्तियों का साक्ष्य मिला हुआ है वह मुख्यतया यक्ष का मिला हुआ है और यक्षिणी का मिला हुआ है। कल के टॉपिक में आप लोगों ने देखा है यक्ष क्या है, यक्षिणी क्या है, और ये भी एक देवी और देवता के रूप में है, और किस तरीके से इनका रूप था कल आप लोगों ने देखा भी। प्रतिमाओं की तरह दीर्घाकार, यानी इनकी जो प्रतिमाएं बनी इस काल में वह काफी बड़ी बड़ी प्रतिमाएं बनी हैं। प्रतिमाओं के आयतन के निर्माण में कम उभार है, लेकिन रैखिकता का ध्यान रखा गया है। कहा जा रहा है कि प्रतिमाओं का थोड़ा सा आयतन आपको कम लगेगा, लेकिन इनका जो आपको पहनावा दिखाई पड़ेगा, जो इनका शारीरिक गठन है, जो कद काठी है, वहां पे आपको कहा गया है उसका यहाँ पे विशेष ध्यान रखा गया है, रेखाओं का विशेष ध्यान रखा गया है यक्ष यक्षिणी की प्रतिमाओं के निर्माण में, ठीक।
इसके अलावा आकृतियां चित्र की सतह से ज्यादा उभरी नहीं है। जो आकृतियों का निर्माण हुआ उसके जो प्रकृति है वो कहा जा रहा है कि उनमें ज्यादा उभार नहीं है। आख्या आख्यात्मक उभार में तीन आयामों का भ्रम एक और झुके हुए परिप्रेक्ष्य के साथ साथ दर्शाया गया है। आख्यान में स्पष्टता मुख्य मुख्य घटनाओं के चुनाव में बढ़ गई है। भरहुत में आख्यान फलक अपेक्षाकृत कम पात्रों के साथ दिखाए गए हैं, लेकिन ज्यों-ज्यों समय आगे बढ़ता गया कहानी के मुख्य पात्रों के अलावा अन्य पात्र भी चित्र की परिधि में होने लगते हैं। कभी-कभी एक भौगोलिक स्थान पर अधिक घटनाएं चित्र की परिधि में एक साथ चित्रित की गई हैं, जबकि कहीं-कहीं एक घटना को संपूर्ण चित्र में चित्रित किया गया है। कहा जा रहा है कि कभी-कभी एक चित्र में कई घटनाओं को प्रदर्शित करने का प्रयास किया गया इस भरहुत की चित्रकला शैली में, और कई बार एक ही चित्र के माध्यम से कई घटनाओं, कई बार एक ही घटना के माध्यम से कई चित्रों का चित्रांकन किया गया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और देखते हैं इस भरहुत के बारे में क्या खास बात है। मूर्तिकला द्वारा उपलब्ध स्थान का अधिकतम उपयोग किया गया है। मूर्तिकला द्वारा उपलब्ध स्थान का अधिकतम प्रयोग किया गया है। आख्यान कथानक में यक्ष यक्षिणियों के जुड़े हुए हाथ, जो कथानक है, जो स्टोरी है, जो कहानी है, उसी को आख्यान के नाम से जानते हैं, उसी को कथानक के नाम से जानते हैं। इसमें कहा गया कि यक्ष तथा यक्षिणियों के जुड़े हुए हाथ की तथा अकेली आकृतियों में हाथों को चपटा और छाती से लगा हुआ दिखाया गया है। जो हाथ की स्थिति है यक्ष यक्षिणी की, उसको यहाँ पे बताया गया है कि वो किस स्थिति में है इनका हाथ। जैसे आप लोग हाथ ऐसे किए हुए, फिर ऐसे कर दिया, फिर कुछ ऊपर उठा लिया, तो किस तरीके का हाथ है वो यहाँ पे दिखाया गया है। लेकिन कुछ मामलों में खास तौर पर बाद वाले समय में हाथों को सहज रूप में छाती से आगे बढ़ा हुआ दिखाया गया है, इस तरीके से दिखाया गया है। ठीक, इन उदाहरणों से स्पष्ट होता है, क्या स्पष्ट होता है भैया, कि कला शिल्पियों को जो कि सामूहिक स्तर पर काम करते थे, उत्कीर्णन की विधि को समझना कितना जरूरी होता है। प्रारंभ में सतह को तैयार करना प्रमुख कार्य होता है और उसके बाद मानव शरीर तथा अन्य रूपों को उकेरा या बनाया जाना उसका दूसरा खास काम होता है। उसका दूसरा क्या होता है, खास काम होता है। आइए आगे बढ़ रहे हैं।
अब चित्र की सतह यहाँ पे कहा जा रहा है, जो चित्र की सतह आपको कुछ छिछली सतह आपको दिखाई पड़ेगी, ठीक। और इसके कारण हाथों और पैरों को बाहर निकला हुआ दिखाना संभव नहीं था कि बाहर हाथ निकले हों, मतलब जो सतह थी वो छिछली थी। अगर छिछली सतह नहीं होती तो हाथ बाहर इस तरीके से निकले हुए दिखाए जाते, ये हाथ इस तरीके से निकला हुआ दिखाया जाता, पैर को उठा के कुछ इधर उधर करके दिखाया जाता, लेकिन ऐसा संभव नहीं हुआ क्योंकि सतह छिछली है, पैरों के बाहर निकला हुआ दिखाना संभव नहीं था, इसलिए हाथों को जुड़ा हुआ दिखाया गया। मतलब जो यक्ष यक्षिणी की मूर्ति है उसमें हाथों को बिल्कुल इस तरीके से दिखाया गया, जुड़ा हुआ दिखाया गया, ठीक। और पैरों को बढ़ा हुआ दिखाया गया, पैरों को क्या दिखाया गया, थोड़ा सा बढ़ा हुआ दिखाया गया। शरीर ज्यादातर कड़ा तथा तना हुआ दिखाई पड़ता है। जो भी यहाँ पे प्रतिमा बनी, जो भी यहाँ पे मूर्ति बनी, उसमें बिल्कुल एकदम तना हुआ शरीर दिखाया गया है, ठीक। ध्यान रखिएगा, ये विशेषताएं हैं इस भरहुत की कला की। इतना व्यापक विवरण तो आपको कहीं मिलेगा ही नहीं। और भुजाएं व पैर शरीर के साथ साथ चिपके हुए दिखाए गए हैं। जो भुजाएं हैं वो शरीर, वो जो भुजाएं हैं और जो पैर हैं वो शरीर के साथ आप बिल्कुल एकदम चिपका हुआ इस तरीके से सावधान मुद्रा में, और पैर ये हाथ इस तरीके से चिपका हुआ दिखाया गया है, ठीक। किंतु आगे चलकर ऐसी दृश्य प्रस्तुति में संशोधन कर दिया गया। धीरे धीरे आगे, अब ऐसा तो है नहीं कि एक ही प्रकार का हमेशा चित्र बनता रहा, कलाकारों ने थोड़ा सा बदलाव भी लाया, तो आगे बदलाव भी आया इसमें। आकृतियों का उत्कीर्णन गहरा होने लगा और आयतन भी बढ़ गया। अब ये आयतन भी बढ़ गया और जो उत्कीर्णन है ये भी बढ़ गया, जिससे मनुष्यों तथा जानवरों के शरीर का प्रतिरूपण असली जैसा होने लगा। भरहुत और बोध गया, एक स्थान है भरहुत, यह है मध्य प्रदेश के सतना जिले वाला है, और एक बोध गया जो कि आज बिहार का एक प्रमुख स्थान है। यहीं पे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। सांची स्तूप टू और जयगपेट में पाई गई मूर्तियां इस शैली के अच्छे उदाहरण हैं। ये जो भरहुत स्टाइल है या भरहुत शैली है, ऐसा नहीं है कि जो मौर्योत्तरकालीन मूर्तियां मिली हैं उसमें आप लोग देखेंगे कि जैसे पहले पहले की संरचना थी, पहले की संरचना में तमाम सारी जो बातें थी वो थोड़ा सा बदलाव आया, तो जो बदलाव आया वो भरहुत, वो बोध गया और सांची और जयगपेट में इसमें भी दिखाई पड़ता है, ठीक। अब आगे कुछ देखिए भरहुत की बात को।
भरहुत की कुछ खास बात को और देखिए, भरहुत की आख्यान यानी रिलीफ से यह स्पष्ट होता है कि कला शिल्पी अपनी चित्रात्मक भाषा के माध्यम से कितने अधिक प्रभावशाली ढंग से अपनी कहानियां कह सकते थे। यानी कुल मिला के ये कहा जा रहा है कि इस काल के जो कलाकार थे वो अपनी कला के माध्यम से एक कहानी, एक स्टोरी को स्थापित करते थे, एक कहानी को बताते थे अपनी कला के माध्यम से, अपने रेखांकन या अपने चित्रांकन के माध्यम से। जैसे आप लोग एक फिल्म देखते होंगे ना, और फिल्म देखते तो होंगे ही, लेकिन उसका नाम आप लोग सुन लेते होंगे ना। जैसे नाम खलनायक, आपने नाम सुना कि खलनायक नामक फिल्म है। अब खलनायक नामक फिल्म के टाइटल से आप लोगों को पता चल रहा होगा कि निश्चित रूप से इसमें खलनायकी का कुछ घटनाक्रम होगा, कुछ इसका वर्णन होगा। जैसे रानी पद्मावती, जैसे अलाउद्दीन खिलजी, जैसे मोहनजोदड़ो, जैसे बाजीराव। अब ये सब फिल्मों का टाइटल ही आपको यह बता देता है कि वास्तव में इसकी स्टोरी क्या है। वैसे ही यहाँ के जो कलाकार विभिन्न प्रकार की कलाकृतियों का निर्माण कर रहे हैं, उस कलाकृतियों को आप देख लेंगे तो देख के आप बता सकते हैं कि यह जो कलाकृति है ये इस काल के कलाकार की कलाकृति है, फलाने राजा ने इसको संरक्षण दिया था, ऐसा बता सकते हैं आप लोग। अपनी चित्रात्मक भाषा में प्रभावशाली ढंग से अपनी कहानियां कह सकते थे। एक ऐसी ही आख्यान उद्धति में सिद्धार्थ गौतम की माता महारानी माया देवी के एक स्वप्न की घटना को दिखाया गया। क्या कहा जा रहा है भैया, जो बोध गया का चित्रांकन है या महात्मा बुद्ध से संबंधित इस काल का चित्रांकन है, उसमें देखिए एक आख्यान में, एक कलाकृति में दिखाया गया है क्या कि जो सिद्धार्थ हैं गौतम की माता, सिद्धार्थ यानी गौतम, गौतम इनका गोत्र था, महात्मा बुद्ध का जो गोत्र था वो गौतम था। और महात्मा बुद्ध का चाइल्डहुड नाम क्या था, इनका चाइल्डहुड नाम सिद्धार्थ था। तो सिद्धार्थ की माता महारानी माया देवी, इनकी माता का नाम क्या था, महारानी माया देवी। इनके पिता का नाम क्या था, शुद्धोधन इनके पिता का नाम था। ठीक, अब कहा जा रहा है कि माया देवी के एक स्वप्न की घटना को दिखाया गया है। जो माया देवी यानी इनकी माता हैं, अब देखो चित्र इस काल में जो चित्रकार बना रहे हैं या कलाकार बना रहे हैं, अब कितना डूबना पड़ता होगा इसमें, अब जरा सोचो इसको, कितना इसमें डूबना पड़ता होगा, सोचना पड़ता होगा, एफर्ट करना पड़ता होगा, समय देना पड़ता होगा, तब ये है इस काल का कलाकार इस तरीके का चित्र, मतलब किसी के स्वप्न में क्या आ रहा है, क्या सोच रहा है, वो सोचेगा, उसकी पॉजिटिविटी को सोचेगा और फिर उसका चित्रांकन करेगा।
इसीलिए तो क्या होता था कि जो प्राचीन काल की कलाकृतियां होती थी या म्यूजिक ही होते थे उसमें आप डूब जाते थे। आजकल के म्यूजिक अगर आप सुनिए या आजकल की चित्रकला या किसी भी का कुछ पक्ष देखिए, आप गाड़ी में म्यूजिक सुनते रहेंगे, आप चलते रहेंगे, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। लेकिन उसी में आप लोग देखो कि कुछ पुराने गीत और संगीत को चला तो उसमें डूब जाता है आदमी, उसको गाने लगता है, जबकि नया गाना चलता रहता है, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो ये फर्क है, क्योंकि इस काल का जो कलाकार होता था वो डूब के बनाता था, तो वो सीधे उसमें फील होता था व्यक्ति को, इसलिए वो उसमें डूब जाता था। इसमें महारानी की आकृति को लेटी अवस्था में और एक हाथी को ऊपर से उतरकर महारानी माया देवी की कोख यानी गर्भाशय की ओर बढ़ते हुए दिखाया गया है। देखिए ध्यान से इस बात को देखिए आप लोग, क्या कहा गया है इसमें महारानी की आकृति को लेटी हुई अवस्था में दिखाया गया है। इस स्वप्न में जो माया देवी हैं वो लेटी हुई हैं और एक हाथी को ऊपर से उतरकर महारानी माया देवी की कोख यानी गर्भाशय की ओर बढ़ते हुए दिखाया गया है। दूसरी ओर जातक कथाओं, अब जातक कथा की बात आई तो यहाँ पे एक थोड़ा सा लिख लीजिए जातक कथा। और जातक कथा मुख्यतया बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। जल्दी से लिखिएगा, जातक कथा बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। इसमें महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों, इसमें महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की बातों को दर्शाया गया है कि महात्मा बुद्ध पूर्व जन्म में क्या थे, ये है बताया गया है जातक कथाओं में। और जातक कथाओं को पाली भाषा में लिखा गया है। जातक कथाओं को पाली भाषा में लिखा गया है। जातक कथाओं को सर आप छोटा बघाड़ा में रहे हैं। अरे दानिश, ऐसा कैसे आप कहाँ पहुंच गए? आज तो पूरी स्टोरी आप निकाल के लाए। हम्म, ये छोटा बघाड़ा कहाँ है? हमने तो सुना भी नहीं है इसको। हम्म, छोटा बघाड़ा कहाँ है भाई? हाँ, पाली भाषा, पाली भाषा। और कई बार आपने लिखा भी है, अच्छी बात है।
हम्म, छोटा बघाड़ा मतलब इलाहाबाद ना, हाँ ठीक। <coughs> जातक कथा का चित्रण बड़े सरल तरीके से किया गया है। उनमें कथा के भौगोलिक स्थल के, हाँ निश्चित रूप से आप लोगों के बीच का ही हूँ, ऐसा तो नहीं है कि मंगल ग्रह से आया हूँ, आप लोगों के बीच का ही हूँ। इलाहाबाद, लखनऊ, दिल्ली, यही संकेंद्रण रहा है हमारा भी, यही केंद्रण रहा है हमारा भी मिस्टर दानिश। तो आइए आगे बढ़ते हैं। उनमें कथा के भौगोलिक स्थल के अनुसार घटनाओं को प्रस्तुत किया गया है। जैसे एक यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि जो जातक हैं उसमें कई जातक हैं। तो एक जातक आपके सामने है, जातक ग्रंथ, इसका नाम है रूरू जातक। कभी नाम सुना था इसका, रूरू जातक का? नहीं सुना, सुना था। और मान लो UPSC में अब आ जाएगा तो आप आगे बढ़ जाएंगे। रूरू जातक कहीं लिखा हुआ ही नहीं मिलेगा आपको। हाँ, एक बाबेरू जातक मैंने भी सुना है, बाबेरू जातक और एक आध दो जातक, लेकिन ये रूरू जातक का नाम तो सुना ही नहीं है। तो रूरू जातक में बोधिसत्व हिरन को एक आदमी की जान बचाने के लिए उसे अपनी पीठ पर ले जाते हुए दिखाया गया है। अब यहाँ पे एक शब्द आया है बोधिसत्व। तो बोधिसत्व बौद्ध धर्म में वह व्यक्ति होते हैं जिनको ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है और ज्ञान की प्राप्ति होने के बाद में वे अन्य लोगों की ज्ञान की प्राप्ति में सहायता करते हैं। और इसी पक्ष को यहाँ पे भी दर्शाया गया है। कहा जा रहा है कि रूरू जातक में बोधिसत्व यानी वह व्यक्ति जिनको ज्ञान की प्राप्ति हो चुकी है, ये दूसरे की ज्ञान की प्राप्ति में सहायता करते हैं। ये हिरन को एक आदमी की जान बचाने के लिए उसे अपने पीठ पर ले जाते हुए यहाँ पे बोधिसत्वों को दिखाया गया है। इसी चित्र में एक अन्य घटना में भी एक राजा को अपनी सेना के साथ खड़ा हुआ दिखाया गया है। राजा हिरन पर तीर छोड़ने ही वाला था। बहुत सारे राजा शिकारी होते थे, आंखेटक होते थे, शिकार करते थे। जैसे बाजीराव फिल्म आप लोगों ने देखी होगी तो उसमें जो मस्तानी होगी उसका रूप कैसा दिखाया गया है, शिकारी का ही दिखाया गया है। कितना आकर्षक उसमें क्या नाम है उस हीरोइन का, क्या नाम है, पादुकोणे, दीपिका पादुकोणे ना, हाँ, तो उसको शिकारी का रूप ही दिखाया गया। लेकिन इतिहास में ऐसा कुछ नहीं है। इतिहास में कहा जाता है कि वो नर्तकी है, उसे क्या कहा जाता है, नर्तकी है। अब बाद में प्यार वार जो भी हुआ हुआ, वो दूसरी बात है। तो इसीलिए कई बार फिल्मकार जो होते हैं, जो डायरेक्टर होते हैं, वो थोड़ा सा तोड़ मड़ोड़ के चीज़ों को पेश करते हैं, जिससे थोड़ा सा फिल्म इतिहास से अलग दिखे और चर्चा में आए, और चर्चा में आए तो उनकी फिल्म क्या हो जाए, थोड़ा सा पॉपुलर हो जाए।
इसलिए ऐसा वो करते हैं और थोड़ा बहुत तो ऐसा सब लोग कर ही देते हैं। तो यहाँ पे देखिए, राजा हिरन पर तीर छोड़ने वाला है। मतलब जो मौर्योत्तर कालीन कलाएं हैं उसमें आप देखिए कि जो आप प्राचीन काल में पाषाण युग में देखते होंगे कि जो मनुष्य या आदि मानव की प्रकृति थी उसमें उसकी मुख्य विशेषता के रूप में शिकार था या आखेटक था, वो इस समय भी तो दिखाया गया। राजा हिरन पर तीर छोड़ने ही वाला है और जिस आदमी की हिरन से रक्षा की थी उसे भी राजा के साथ खड़े हुए अपनी अंगुली से हिरन की ओर इशारा करते हुए दिखाया गया है। कथा के अनुसार आदमी ने बचाए जाने के बाद हिरन को वचन दिया था कि वह किसी भी व्यक्ति को उसकी पहचान नहीं करने देगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। दो चित्र हैं यहाँ पे, इसको हम लोग देखते हैं। अब यही है महा महारानी माया का स्वप्न चित्र और यह महारानी माया का यानी माया देवी का, जो महात्मा बुद्ध की माता थी। अब यहां से प्रश्न कैसे बनेगा, जो महारानी माया देवी का स्वप्न के चित्र का रेखांकन मिला है वो कहां से मिला है, यह प्रश्न आपसे पूछ लेगा। और यह कहां से मिला है, यह भरहुत से मिला है। और भरहुत कहाँ है, भरहुत मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित है। तो ध्यान देना, ये महारानी माया देवी यानी महात्मा बुद्ध की माता का जो स्वप्न का चित्र मिला है, ध्यान रखना ये भरहुत से मिला है। अब स्वप्न का चित्र यही है, इसी तरीके से देखो यहाँ पे दिखाया गया है। एक हाथी हमने आपको बताया। अब ये जो चित्र आपको मिलेगा ना, ये कहीं आपको मिलेगा ही नहीं, ध्यान रखना इसको, इसीलिए ध्यान से देखना। कहा गया था, हमने आपको इसके पूर्व भी अभी थोड़ी देर पहले बताया कि महारानी महामाया को इसमें लेटी हुई अवस्था में दिखाया गया है और यह भी दिखाया गया है कि एक हाथी उनके गर्भ में प्रवेश ले रहा है और यहाँ पे धीरे धीरे महात्मा बुद्ध के रूप में इनका जन्म होता हुआ भी यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। ठीक, तो देखिए इसको ध्यान से, इस चित्र को देखिए, इस चित्रांकन को देखिए, बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा। ये देखिए एक हाथी, इस हाथी की आकृति को आप देख सकते हैं, आप समझ सकते हैं, यही चित्र है। और ये मिला कहां से है यह भी आप लोग समझिएगा स्पष्ट रूप से। ध्यान दीजिए एक बार पुनः, यह चित्र पूछ सकता है कि आप यह चित्र जो है ये कहां से यह चित्र मिला हुआ है, तो इसको ध्यान देना आप लोग। देखिए आप लोग एक बार।
क्या दानिश, नोरा फतेही या upsc? पहले upsc से प्यार करो, हम्म, शायद मिल जाए। upsc से प्यार करोगे तो शायद वो मिल जाए, और नोरा फतेही का तो बड़ा मुश्किल है। और ये जातक कथाओं का अंकन आप लोग देख रहे होंगे कि ये भरहुत से आपको मिला हुआ है। जातक कथाओं का कई प्रकार का अंकन जो है यह भरहुत से मिला हुआ है। ये दोनों चित्र आपको यहाँ पे दिखाए गए, ये दोनों चित्र आपको दिखाए गए, ठीक। <coughs> हम्म, तो दोनों चित्रों को आपने देखा। दोनों चित्र कहाँ से मिले हुए हैं? दोनों, हाँ, दोनों चित्र मिले हुए हैं <coughs> भरहुत से मिले हुए हैं। इसके बाद में हम लोग सांची के स्तूप का अध्ययन करेंगे, तो वो था भरहुत, लेकिन भरहुत की कुछ बातें अभी बची हुई हैं, आइए उसको और देखते हैं। भरहुत की कुछ बातें बातें बची हुई हैं, उसको हम लोग देखते हैं। और मैं भी कभी आवाज़ ना आई तो थोड़ा सा आप लोग बता देना, हो सकता है बैटरी की प्रॉब्लम हो तो मैं चेंज कर लूँगा, ठीक है ना? सुन रहे हैं? अभी तो आवाज़ आ रही है प्रॉपर? हाँ, अभी तो आवाज़ आ रही है, ठीक। आवाज़ नहीं आएगी तो इशारा कर देना आप लोग, ठीक। <coughs> जब राजा हिरन की पहचान बताने वाले को पुरस्कार देने की घोषणा करता है तो वह आदमी अपने वचनों से फिर जाता है और राजा को उसी जंगल में ले जाता है जहां हिरन ने उसकी जान बचाई थी। कितनी मार्मिक कथा का वर्णन यहाँ पे किया गया है। ऐसी जातक कथाएं स्तूपों को अलंकृत करने के लिए उपयोग में लाई गई है। यह जान लेना भी दिलचस्प होगा कि विभिन्न प्रदेशों में ज्यों-ज्यों स्तूपों का निर्माण बढ़ता गया, जैसे जैसे स्तूप, स्तूप का मतलब क्या है? बौद्ध धर्म का पूजा घर। स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है ढेर या ढूहा, ठीक। ये बौद्ध धर्म से संबंधित संरचना है और मुख्यतया आप लोग समझिए कि स्तूप का मतलब होता है पूजा घर।
जैसे हिंदू धर्म में हिंदुओं का पूजा घर होता है मंदिर, मुस्लिमों का पूजा घर क्या होता है? मस्जिद। अब ईसाइयों का क्या होता है? गिरजाघर। सिखों का क्या होता है? गुरुद्वारा। वैसे बौद्ध धर्म का जो पूजा गृह है उसको स्तूप के नाम से जाना जाता है, ठीक। अब जैसे जैसे स्तूपों का निर्माण बढ़ता गया उनकी शैलियों में भी अंतर आने लगा। मतलब ऐसा नहीं कि स्तूप हमेशा एक जैसा ही बना, कभी कोई स्तूप ऐसा बना जिसका प्रवेश द्वार काफी भव्य बनाया जाएगा, जैसे आप लोग मंदिरों में देखेंगे, मस्जिदों में देखेंगे। समय समय पर उसके आकार, प्रकार और स्वरूप में वृद्धि होती रही। अब एक बात मैं आपको बता देता हूं, आप लोग थोड़ा सा सोचिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैं <coughs> एक स्तूप बनाता हूं और ये स्तूप मान के चलिएगा, ये स्तूप काफी भव्य इतना बड़ा बना हुआ है, ठीक। और आगे स्तूप थोड़ा सा छोटे छोटे बनने लगे, ये छोटे छोटे बनने लगे, ठीक। अब स्तूप स्तूपों का निर्माण शासकों ने ही करवाया। ये स्तूप थोड़ा सा बड़ा यहाँ पे बना हुआ दिखाई पड़ेगा, या मान लो मंदिर ही है तो मंदिर काफी बड़ा हुआ बना दिखाई पड़ रहा है। ये दूसरा मंदिर थोड़ा सा छोटा है, तीसरा और थोड़ा सा छोटा है, चौथा और थोड़ा सा छोटा मंदिर है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब विभिन्न शासकों ने इन स्तूपों या मंदिरों का निर्माण करवाया है। ये कथन करण का प्रश्न है, UPSC में आया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। इससे हमें किस बात का बोध होता है? ये जो यहाँ पे स्तूपों का आकार प्रकार आपको घटते हुए क्रम में दिखाया गया, इससे आप लोगों को क्या फील हो रहा होगा, क्या पता चल रहा होगा? कुछ आप लोग बता सकते हैं? कुछ आप लोग इसमें बता सकते हैं? जरा सोचिए और बताइए कि छोटे छोटे मान लो मंदिर हैं और बड़े मंदिर हैं, तो इससे हमें क्या पता चलता है, क्या बोध होता है? <coughs> हम्म, क्या पता चलता है? अभिषेक, समरेंद्र भी आज हैं क्लास में। हम्म, काफी दिन के बाद दिखाई पड़ रहे हैं। इससे हमें क्या पता चलता है? हम्म, <coughs> मतलब जब स्तूपों का आकार प्रकार बड़ा है और धीरे धीरे ये घटने लगा, तो इससे हमें क्या प्रतीत होता है, क्या बोध होता है, ये पूछ रहा हूं मैं। कि छोटे छोटे राजा होंगे मतलब उनकी हाइट कम होगी क्या? छोटे छोटे राजा का मतलब छोटे छोटे राजा, दो दो फुट के राजा। हम्म, बताइए जल्दी से, बहुत ही रोचक प्रश्न है ये।
<coughs> हम्म, बहुत ही रोचक प्रश्न है। मनी लॉन्ड्रिंग कुछ आसपास में है, ऐसी बात नहीं है। छोटे, अच्छा डिजाइन अच्छी लगती है इसलिए। अच्छा क्या नाम है आपका? भदौरिया साहब का उत्तर है। हाँ, अच्छा प्रयास है। और और क्या बताना चाह रहे हो? <clears throat> हाँ बोलो बेटा सुरुचि, आप भी हो, अच्छी बात है, बहुत सारे लोग शामिल हैं, अच्छी बात है, आप लोगों का शामिल होना जरूरी है। आइए समझते हैं। हमारा प्रश्न ये था आप लोगों के बीच में कि जैसे मान लो कि ये कोई बड़ा स्मारक है, ये आप समझो कि ये कोई बड़ा स्मारक है, फिर आगे आपको छोटे-छोटे स्मारक यहाँ पे दिखाई पड़े। हो सकता है ये मंदिर के रूप में हो, हो सकता है यह भवन के रूप में हो, मस्जिद के रूप में हो, या स्तूप के रूप में हो, या चैत्य के रूप में हो, किसी भी रूप में हो। अब यहाँ पे प्रारंभ में ये आपको बड़ा दिखाई पड़ा और बाद में छोटा दिखाई पड़ा। तो एक बात में हम, एक बात तो हमने आपको बताई थी कि ऐसा नहीं है कि एक ही स्तूप है, बहुत सारे स्तूप हैं, यानी बहुत सारे समय काल के हैं, यानी बहुत सारे राजाओं ने उसका निर्माण कार्य करवाया था। अब प्रारंभ में मंदिर बड़े-बड़े हैं या बाद में कोई मंदिर बड़ा है या बीच में कोई मंदिर आपको बड़ा मिल रहा है, तो इसका मतलब ये है कि अगर बीच में या प्रारंभ में या अंत में कोई भी मंदिर या स्तूप आपको बड़ा मिल रहा है तो इस काल का जो शासक होगा वो शासक कैसा होगा? वो शासक बड़ा योग्य होगा, वो महत्वपूर्ण होगा, वो ताकतवर होगा, उसकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। जैसे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी तो अपना घर काफी अच्छा बनाएंगे, ट्रैक्टर वगैरह रखेंगे, जीप वगैरह रखेंगे, बड़ी-बड़ी गाड़ियां रखेंगे। लेकिन मान लो आपका पड़ोसी कोई गरीब है तो वो ऐसा निर्माण कार्य नहीं करवा पाएगा ना। आप इसको इसी तरीके से समझिए। वैसे जब शासक क्या हुए, आप लोग कह रहे थे कि शासक छोटे थे, तो आपके कहने का मतलब यही था कुल मिला के कि जब शासक कमजोर थे, छोटे होने का मतलब जब शासक कमजोर थे, जब शासकों की स्थिति आर्थिक रूप से ठीक नहीं थी, तो हालांकि उन शासकों ने भी विभिन्न प्रकार के स्मारकों या मंदिरों का निर्माण करवाया, लेकिन अब वो तो उसमें तो उतनी भव्यता नहीं होगी ना, उतनी तो भव्यता नहीं होगी ना। अब जैसे आप लोग देखेंगे कि जो अकबर था, अकबर ने बहुत सारे किलों का निर्माण करवाया। जैसे सबसे पहले उसने आगरा के किले का निर्माण करवाया, फतेहपुर सीकरी के किले का निर्माण करवाया, इलाहाबाद के किले का निर्माण करवाया, अटक का किला जो पंजाब में है उसका निर्माण करवाया, अजमेर के किले का निर्माण अकबर ने करवाया। राजस्थानी लोग जान लें।
फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया। फतेहपुर सीकरी के अंदर में जोधाबाई महल बनवाया, जयपुर महल बनवाया, बीरबल महल बनवाया, बुलंद दरवाजा बनवाया। आगरा में कई प्रकार के स्मारकों का निर्माण करवाया। लेकिन उसके बाद में जो आता है अकबर के बाद में जहांगीर और जहांगीर के बाद में शाहजहां आता है, तो ऐसा नहीं है कि शाहजहां के समय में कुछ ज्यादा पैसा आ गया, लेकिन कई बार यह भी होता है कि जैसे कुछ लोगों के पास खूब पैसा होगा, हमने खुद देखा है, खूब पैसा होगा, पेट्रोल पंप होंगे, ट्रक होंगे, ब्रश होंगे, लेकिन वो अपने बच्चों को upsc की तैयारी नहीं करवा सकते। क्यों? क्योंकि उनमें दिल नहीं है। पैसा तो है, वो प्रोफेशनल हैं, समझते हैं भाई इतना पैसा खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, नहीं नहीं हम तैयारी नहीं करवाते हैं, कुछ नौकरी करो या अपने हिसाब से नौकरी करो, नौकरी के साथ में पढ़ाई करते रहो। ऐसा बहुत सारा होता है। तो कई बार क्या होता है कि कम ही पैसा है लेकिन कम पैसे को एक जगह खर्चा करेंगे लोग। तो जैसे शाहजहां आया तो ऐसा नहीं कि अकबर से ज्यादा उसके पास पैसा था, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आपने देखा कि जिस स्मारक का निर्माण करवा दिया, आप विदेशों में जाइए, विदेशों में आप, आप भारत का तो नाम लीजिए ही, लेकिन अगर ताजमहल का नाम ले लीजिए तो विदेशों में आपको बड़ी आसानी से लोग जान जाएंगे, विदेशी लोग, हाँ ताजमहल, क्योंकि वो स्मारक है, वो विश्व धरोहर है। कितने सैलानी विदेशी आते रहते हैं, घूमते रहते हैं। तो कई बार ये भी होता है कि भले ही उसके पास पैसा कम हो, लेकिन वो उसको एक जगह पे लगाएगा ना, ये चीज है। ऐसा भी सोचते रहना थोड़ा सा, ऐसा भी होता है। तो यहां पर थे हम, थोड़ा सा इसको देखते हैं। यही यहाँ पे जो व्याख्या की जा रही थी यही कि समय समय पर शासकों ने अपने निर्माण कार्य में थोड़ा सा अंतर लाया, थोड़ा सा परिवर्तन लाया, कभी छोटा कभी बड़ा स्तूपों का निर्माण किया गया या विभिन्न प्रकार के आ, कला की शैलियों को थोड़ा सा घटाया गया, बढ़ाया गया, तमाम सारे परिवर्तन कुल मिला के देखने को मिलते हैं। ईसा पूर्व की पहली और दूसरी शताब्दियों की सभी पुरुष प्रतिमाओं में केश सज्जा को गूथे हुए दिखाया गया। देखिए ध्यान दीजिए, एक महत्वपूर्ण विशेषता आपको ये पहली शताब्दी और यहाँ पे दूसरी शताब्दी की दिखाई जा रही है। कहा जा रहा है कि जितने भी पुरुषों की प्रतिमाएं बनी हैं, पुरुष लोग सुन ले ध्यान से, यहाँ पे।
और पुरुष महिला से अलग नहीं है, महिला पुरुष से अलग नहीं है, दोनों एक सिक्के के दो पहलू हैं। जैसे रथ आपने देखा है ना, रथ, रथ देखा होगा, इक्का गाड़ी देखा होगा, मोटरसाइकिल देखी होगी, ट्रैक्टर आपने देखा होगा। मान लो उसमें दो दो पहिए, हो सकता है किसी में चार पहिए हो, ठीक, लेकिन आप ये मान के चलो कि दो पहिए। अब दो पहिए में से एक पहिया पुरुष रूपी टूट जाता है तो महिला चल सकती है, बड़ा मुश्किल होता है। मान लो महिला टूट जाती है तो पुरुष का चलना भी मुश्किल होता है। तो खास करके यहाँ पे पुरुष की प्रतिमाओं का जो निर्माण किया गया और प्रतिमाओं में केश सज्जा, हेयर स्टाइल, जो हेयर स्टाइल है, केश सज्जा है, वो गुथे हुए बालों को दिखाया गया है। गुथे हुए बालों का मतलब क्या है भाई? गुथे हुए बालों का क्या मतलब है? ये बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है। गुथे हुए बाल, गुथे हुए बाल का मतलब क्या है? हम्म, गुथे हुए बाल का मतलब क्या है? गुथे हुए बाल का मतलब है घुंघराले बाल। कैसे बाल? घुंघराले बाल। और ये जो घुंघराले बाल की विशेषता है, ये भारतीयों की कला की विशेषता नहीं है, ये विदेशी कला का प्रभाव भारतीय कला पर पड़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। जैसे हमने आपको बताया होगा क्लास में कई बार कि जो गंधार कला शैली है, वही गंधार जो महाजनपद युग में था, गंधार जिसकी राजधानी तक्षशिला थी, वहां पे जो कुषाण शासक आता है तो वहां पे गंधार शैली को स्थापित करता है और उस पर विदेशी शैली का प्रभाव दिखाई पड़ता है। अब उसमें क्या होता है कि जो महात्मा बुद्ध की मूर्ति बनी, यही पुरुष की बात हो रही तो पुरुष की मूर्ति का ही जिक्र कर रहे हैं। जब महात्मा बुद्ध की मूर्ति गंधार स्टाइल में बनी तो हमने उसमें आपको कई बार क्लास में बताया है कि महात्मा बुद्ध के जो हेयर स्टाइल है, जो केस की सज्जा है, वो गुथे हुए बालों को दिखाया गया, यानी घुंघराले बालों को दिखाया गया। महात्मा बुद्ध को सूट बूट पहने हुए वहां पे दिखाया गया। क्या पहने हुए दिखाया गया? सूट बूट पहने हुए दिखाया गया। यानी आपको सूट बूट किसने दिया? कुषाणों ने दिया। और प्राचीन काल में ही आप लोग सूट बूट पा गए थे। किससे पा गए थे? कुषाणों से पा गए थे। और यही सूट बूट आप लोगों ने देखा होगा कि फिर यूरोपीय लेके आए। तो ये आपका नहीं है, आपकी कल्चर, आपकी संस्कृति नहीं है, क्योंकि जो भारतीय संस्कृति है भारतीय संस्कृति की एक मुख्य विशेषता यह है कि यहाँ पे ग्रहणशीलता की बात पाई जाती है। हम किसी भी संस्कृति को बड़ी आसानी से ग्रहण यानी स्वीकार कर लेते हैं। जैसे इसको हमने स्वीकार किया, ये साजो सज्जा को हमने स्वीकार किया, इस पहनावे को हमने स्वीकार किया। वैसे मैं आपको एक बात और बता रहा हूं कि ग्रहणशीलता के परिप्रेक्ष्य में भारत में इस्लाम धर्म नहीं था। तो इस्लाम धर्म का उदय तो मक्का में हुआ, मोहम्मद साहब ने उसका प्रचार और प्रसार किया। मोहम्मद साहब को ही तो देवदूतों ने संदेश दिया इस्लाम के बारे में। तो इस्लाम फिर आया सातवीं आठवीं शताब्दी में, उसको हमने स्वीकार किया। फिर ईसाई धर्म भारत आया, उसको हमने स्वीकार किया। तो सबको तो हमने ग्रहण किया, यानी ग्रहणशीलता का अंश भारतीय संस्कृति में पाया जाता है, यही मैं बता रहा हूं। तो यहां पे आपने कुल मिला के ये देखा कि इस काल में जो पुरुषों की मूर्तियां बनी, उन मूर्तियों में जो केश सज्जा है, जो हेयर स्टाइल है, इसमें केशों को गूथे हुए दिखाया गया है, यानी घुंघराले बाल दिखाए गए। यह सब एक सी पाई जाती है। भरहुत में पाई गई कुछ मूर्तियां आज भारतीय संग्रहालय कोलकाता में सुरक्षित हैं। अब एक प्रश्न आज आप लोगों के बीच में आया, अगर आपसे पूछ ले कि इंडियन म्यूजियम यानी भारतीय संग्रहालय कहाँ स्थित है, भारत का संग्रहालय, नाम ही है भारत का संग्रहालय, तो भारत का संग्रहालय यह कोलकाता में स्थित है। इसको नोट कर लीजिए आप लोग। कहाँ स्थित है? कोलकाता में स्थित है भारतीय संग्रहालय। भारतीय संग्रहालय के नाम से ही है और यह कोलकाता में स्थित है, इंडियन म्यूजियम संग्रहालय। ठीक, इसको ध्यान रखिएगा, नहीं तो नई दिल्ली अगर विकल्प में दे दिया तो बड़ी जल्दी गलत करोगे आप लोग। और नई दिल्ली यहाँ पे विकल्प रहेगा भी, इसको ध्यान रखिएगा। बहुत छोटी बात है लेकिन बड़ी महत्वपूर्ण बात है, इसलिए नोट कर लीजिए आप। ठीक है, लगातार दो लोग वैष्णव हैं आज, एक हैं कन्हैया वैष्णव और एक हैं वैष्णव मनीष वैष्णव। अच्छी बात है। कोलकाता, हाँ कोलकाता।
कोलकाता ध्यान रखना, दिल्ली मत टिक कर देना, एक गलती से दिल्ली टिक कर दो। भारतीय संग्रहालय, तो भारतीय संग्रहालय सब कुछ दिल्ली में ही है, तो दिल्ली में ही ये भारतीय संग्रहालय है, ऐसा मत करना। नोट कर लीजिए इसको, इसलिए हमने इस पे इतना समय भी दिया कि गहराई से ये चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाए, और मान लो भूलो भी तो मैं आपको याद आ जाऊं उस समय। ठीक, अरे गुरुजी ने तो बताया था, बस फिर क्या बात है। मतलब गुरु हमेशा काम करेगा और गुरु का काम ही है आप लोगों को आगे बढ़ाना। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब सांची की स्थिति को पढ़ते हैं। सांची, सांची आपके सामने है। सांची का स्तूप मूर्ति कला के विकास के अगले चरण में सांची के स्तूप वन। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सांची में तीन स्तूप हैं। जो सांची आपका है, यहाँ पे कुल तीन स्तूप पाए गए हैं। अब यहाँ पे स्तूप नंबर एक जो है, मथुरा और आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के बेंगी स्थान पर पाई जाने वाली मूर्तियों में देखा जा सकता है। ये जो स्तूप नंबर एक है, ये कई स्थानों पे आपको मिलेगा। ये मथुरा में भी मिलेगा और आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में भी मिलेगा। कहाँ मिलेगा? गुंटूर जिले के बेंगी स्थान पर पाई जाने वाली। यही गुंटूर है और गुंटूर में बेंगी नामक स्थान है और यहीं पर पाई कुछ मूर्तियां हैं और इस मूर्तियों में भी इस स्तूप का क्या मिलता है, उल्लेख मिलता है इसका। यह चरण शैलीगत प्रगति की दृष्टि से उल्लेखनीय है। सांची के स्तूप वन में ऊपर और नीचे दो प्रदक्षिणा पथ है। <coughs> क्या कहा जा रहा है भैया? सांची का जो स्तूप है, सांची के स्तूप में कहा जा रहा है, सांची के स्तूप एक में ऊपर और नीचे दो प्रदक्षिणा पथ है। मतलब एक प्रदक्षिणा पथ थोड़ा सा ऊपर की तरफ है, एक थोड़ा नीचे की तरफ है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा स्तूप का यहाँ पे बाकायदा चित्र है, उसमें आप लोग ये समझते रहिए कि प्रदक्षिणा पथ का मतलब होता है क्या। प्रदक्षिणा पथ का मतलब होता है परिक्रमा मार्ग। तो दो परिक्रमा मार्ग हैं, ठीक, ऊपर भी हैं नीचे भी हैं। इसके चारों, इसके चार तोरण द्वार हैं।
अब यहाँ पे एक आपने स्तूप की विशेषता देखी, स्तूप का अंग देखा, स्तूप के अंग के रूप में प्रदक्षिणा पथ को देखा। और जैसे स्तूप है तो नीचे भी गर्भगृह है और ऊपर भी आप लोग देखेंगे तो उसका कुछ अंश आपको मिलेगा दूसरे फ्लोर पर भी। तो जैसे मंदिर के परिप्रेक्ष्य में एक फ्लोर की आपने यात्रा की, दूसरे फ्लोर की यात्रा की, वहां भी कुछ मूर्तियां स्थापित हैं, वहां भी गर्भगृह बना हुआ है, वहां पे भी आप परिक्रमा करते हैं। तो उसी तरीके से इसको भी समझिए, बिल्कुल समझ में आ जाएगा, इजी है, थोड़ा ध्यान लगाइएगा तो समझ में आएगा। कहा जा रहा है कि जो सांची स्तूप है इसमें ऊपर और नीचे दो प्रदक्षिणा पथ हैं, यानी परिक्रमा करने के लिए मार्ग हैं, ठीक। उसके बाद में स्तूप का एक दूसरा अंग आपके सामने आया और यह तोरण द्वार के रूप में आया। तोरण द्वार का मतलब क्या होता है? तोरण द्वार का मतलब होता है प्रवेश द्वार। स्तूप में एंट्री का जो गेट होता है उसे किसके नाम से जानते हैं? तोरण द्वार के नाम से जानते हैं। अब ये जो तोरण द्वार बने होते हैं ये काफी भव्य होते हैं। स्तूपों के जो तोरण द्वार होते हैं वो काफी भव्य होते हैं। अभी मैं आपको तोरण द्वार दिखाऊंगा, वो लगेगा भी कि काफी भव्य है, ठीक। दूसरी बात, अब ये जो तोरण द्वार हैं ये सब UPSC में बड़े आसानी से पूछा जा सकता है। तोरण द्वार क्या है, इसकी विशेषता क्या है। अब देखो ये जो तोरण द्वार है, जैसे अब थोड़ा सा अगर आप लोग फील करो ना, तो मान लो आप अपने घर के दरवाजे पे बैठे हो या किसी कमरे में बैठे हो, अब उस कमरे के दरवाजे के पास जाओ या गेट के पास जाओ और वहां पे फील करो कि हाँ वो जो गेट है उसकी ओपनिंग कितनी भव्य है, किस तरीके से बनाया गया है। अब इसमें और क्या अच्छा किया जाता तो और भव्य लगता। थोड़ा सा फील करोगे फिर आपको UPSC के पास आने में देर नहीं लगेगी, वो आपको खुद बुला लेगा। वो तो बुलाने के लिए बैठा है, वो तो चाहता है कि हमें योग्य लोग मिलें और हम नौकरी दें, वो देश को चलाएं, देश को व्यवस्थित करें, सरकार का नाम रोशन हो, उनका भी नाम रोशन हो, उनके घर परिवार का नाम रोशन हो। वो तो नौकरी देने के लिए बैठे हुए हैं, लेकिन आप में योग्यता तो हो। तो इस तरीके से फील करो। अब यहाँ पे जो गेट है, जो प्रवेश द्वार है, उसको तोरण द्वार के नाम से स्तूप में जाना गया। और यहाँ पे महात्मा बुद्ध की जीवन की घटनाएं, जो महात्मा बुद्ध हैं उनके जीवन की घटनाओं और जातक कथाओं के अनेक प्रसंगों को प्रस्तुत किया गया है। अब जैसे किसी बड़े मंदिर के दरवाजे पर आप जाएंगे तो तमाम मंदिर की वहां पे चौपाइयां लिखी हुई मिलेंगी ना प्रवेश द्वार पे।
कभी गंगा का चित्र बना मिलेगा, कभी जमुना का चित्र मिलेगा, कभी किसी पशु का अंकन किया जाएगा, वो कितना भव्य लगता है। उसी प्रकार से जो स्तूप हैं वो बौद्ध धर्म के पूजा गृह हैं। अब इसमें जो बातें दिखाई जाएंगी वो महात्मा बुद्ध से संबंधित दिखाई जाएंगी। यही तो यहाँ पे कहा जा रहा है, यही तो आपको समझना है। महात्मा बुद्ध के जीवन की घटनाएं, यानी महात्मा बुद्ध के जीवन की क्या घटनाएं हो सकती हैं। जैसे महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ, महात्मा बुद्ध का पालन पोषण हुआ, यही तो महात्मा बुद्ध के जीवन की घटना है। महात्मा बुद्ध का विवाह हुआ, फिर महात्मा बुद्ध ने अपना गृह त्याग दिया। अच्छा, गृह त्याग दिया तो कितनी कठिन तपस्या की है, तपस्या की तो फिर सत्य की प्राप्ति हुई, फिर फर्स्ट सरमन को डिलीवर्ड किया सारनाथ में, फिर अपने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया, फिर पावापुरी पहुंचे, सूकर माधव खाया, फिर कुशीनगर पहुंचे, मृत्यु हो गई, डेथ हो गई, महापरिनिर्वाण हो गया। तो यही तो है महात्मा बुद्ध के जीवन की घटना। अब इसी का तो अंकन किया जाएगा यहाँ की दीवारों पर। जैसे रामायण में आप लोग देखते होंगे कैसे राम जी का राज्याभिषेक हुआ, कैसे वो बन गए, रावण या अन्य राक्षसों का वध किया, वही तो अंकन किया जाता है। वैसे यहां भी यही अंकन किया जाएगा। आगे कहा जा रहा है प्रतिमाओं का संयोजन अधिक उभारदार है और संपूर्ण अंतराल में भरा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे हाव भाव और शारीरिक मुद्राओं का प्रस्तुतिकरण स्वाभाविक है। मतलब जो भी यहाँ पे कलाकारों ने इस चित्र को बनाया, ये बहुत स्वाभाविक चित्र लगेंगे। कैसे लगेंगे? बहुत स्वाभाविक लगेंगे और शरीर के अंग प्रत्यंग में कोई कठोरता नहीं दिखाई पड़ेगी। सिर काफी उठे हुए यहाँ पे दिखाई गए हैं। बाहरी रेखाओं को कठोरता अनियमितता कम हो गई है, आकृतियों को गति <laughs> ये आख्यान में विस्तार आ गया है, उकेरने है, ये सारी चीजें इस सांची की खास खास बातें यहाँ पे दिखाई गई। ठीक, आगे आइए देखिए कुछ अन्य बातों को देखते हैं। और इससे पहले आपके सामने कुछ खास और महत्वपूर्ण तथ्य है, आइए इसको समझिए। अब ध्यानपूर्वक थोड़ा सा समझिए, सभी लोगों का ध्यान हमारी तरफ होगा तभी हम स्तूप को समझ पाएंगे। ठीक, तभी हम स्तूप को समझ पाएंगे। तो प्लीज आप लोग इधर हमारी तरफ आप लोग देखिए, यानी इसकी तरफ, स्तूप की तरफ देखिए। यही है स्तूप, यही है क्या? यही है स्तूप। आइए इसका अध्ययन करते हैं। और स्तूप के विभिन्न प्रकार के अंग यहाँ पे लिखे गए हैं, इनको हम लोग देखेंगे एक एक करके। तो थोड़ा सा एक बार समझ लीजिए। इस तरीके से बिल्कुल स्पष्ट रेखांकन आपको मिलेगा नहीं कहीं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ये है स्तूप और ये सांची का स्तूप है, ये भी आप लोग समझिएगा। ये सांची का स्तूप है, ये भी आप लोग समझिएगा। आइए देखते हैं इसकी खास बात क्या है।
इसकी खास बात क्या है? तो पहली बात आप लोग ये जानिए, कुछ बातों को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप लोग भी लिख लीजिए, साथ साथ में मेरे लिख लीजिए। यहीं साइड में एक हेडिंग लिखिए स्तूप की और साथ साथ में कुछ बातों को लिखिए। जैसे स्तूप, ये जो स्तूप है, स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो स्तूप मुख्यतया बौद्ध धर्म से संबंधित है। किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है। पहली बात ये लिखी आपने, ठीक। दूसरी बात ये लिखिए कि स्तूप बौद्ध धर्म की संरचना है। स्तूप बौद्ध धर्म की एक धार्मिक संरचना है। बौद्ध धर्म की एक कैसी संरचना है? धार्मिक संरचना है, यह भी लिखिए आप लोग। यह बौद्ध धर्म की एक धार्मिक संरचना है। बौद्ध धर्म की एक धार्मिक संरचना है। और स्तूप का अर्थ क्या होता है? स्तूप का अर्थ होता है ढेर। स्तूप का अर्थ होता है ढेर या ढूहा। स्तूप का अर्थ होता है ढेर या ढूहा। अगर आपसे कोई पूछे कि स्तूप क्या है, प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दे, स्तूप क्या है, तो आप लोग तुरंत उसको उत्तर देंगे ये पूजा घर है। क्या है? ये पूजा घर है। और किस धर्म का पूजा घर है? बौद्ध धर्म का पूजा घर है। किस धर्म का पूजा घर है? बौद्ध धर्म का पूजा घर है। ठीक, ये बातें आप लिख लीजिए। किस धर्म का पूजा घर है? हाँ, अशोक ने ही इस सांची के स्तूप को अशोक ने ही बनवाया था। ये सांची का स्तूप है। ठीक, वेट करो, अभी द्वार भी बताते हैं, गेट भी आपको बताते हैं। चार गेट यहाँ पे दिखाए गए। कितने गेट इसमें दिखाए गए? चार गेट इसमें दिखाए गए। <clears throat> ग्रेट गेट मतलब तोरण द्वार दिखाए गए। अभी दिखाएंगे एक एक करके सारे तोरण द्वार को दिखाएंगे। तो यहाँ पे इतनी बातों को आपने लिखा। अब कुछ बातों को और लिखिए, कुछ बातों को और लिखिए। स्तूप की संरचना उल्टे कटोरे की भांति होती है। स्तूप की संरचना उल्टे कटोरे की भांति होती है। जैसे उल्टा कटोरा करके रखो, जिसमें आप लोग खीर खाते हो, खीर पकौदन खाया या नहीं खाया? खीर या खीर पकौदन जिसको सुजाता ने खिलाया था, कितने प्यार से खिलाया था, और फिर महात्मा बुद्ध की तपस्या भंग हो गई। ठीक, तो खीर से थोड़ा सा होशियार रहिएगा।
सारे लोग लाइक भी करते रहो क्लास को, शेयर भी करते रहो, हम्म, बहुत जरूरी है। आइए, उल्टे कटोरे की भांति है। अब ये उल्टा कटोरा आप देखिए यहाँ पे, नहीं तो आप लोग कहेंगे सर आप उल्टा कटोरा दिखा नहीं रहे। ये देखिए उल्टा कटोरा, यही है उल्टा कटोरा। ये उल्टे कटोरे की भांति ये संरचना है। और इतनी जो पूरी संरचना है जिसका रेखांकन हमने किया, इस उल्टे कटोरे को यहाँ पे आप लोग देखोगे तो इसको, इस पूरी संरचना को किसके नाम से जाना गया? अंड के नाम से इस पूरी संरचना को जाना गया। यहाँ पे लिखा भी है किसके नाम से जाना गया, इस उल्टे कटोरे की जो संरचना है इसे अंड के नाम से जाना गया। ठीक, अब स्तूप का यहाँ पे आपको क्या मिला? स्तूप का एक अंग मिला। इसके बाद में आप लोग देखिए स्तूप का दूसरा अंग है यहाँ पे हर्मिका के रूप में। ये क्या लिखा हुआ है? ये हर्मिका लिखा हुआ है, ये है हर्मिका लिखा हुआ है। और आप लोग देखिए कि ये जो हर्मिका है यह स्तूप का एक अंग है और यही स्तूप का केंद्र बिंदु है। और यहां पे लिखिए हर्मिका, यहां पे आप लोग लिखिए हर्मिका, और हर्मिका के सामने लिखिए स्तूप का सबसे पवित्र भाग। इसके सामने लिखिए स्तूप का सबसे पवित्र भाग यही है, स्तूप का सबसे पवित्र भाग यही है। ऐसा पढ़ लीजिए कि बाद में कहीं आपको भागना ना पड़े। पवित्र भाग यही है, और कहीं पढ़ना भी ना पड़े, क्या मतलब? पवित्र भाग यही है, स्तूप का सबसे पवित्र भाग है हर्मिका। क्यों है सबसे पवित्र भाग? क्योंकि यहीं पर देवता निवास करता है। अगर आपसे कोई पूछ ले, upsc आपसे पूछ ले कि भाई हर्मिका पवित्र भाग क्यों है, क्योंकि यहीं पर देवता निवास करता है, इसीलिए क्या है, यह स्तूप का सबसे पवित्र भाग है, यही है हर्मिका। ये आपको बनी हुई यहाँ पे दिखाई गई है। इसके अलावा इसके ऊपर थोड़ा सा आप जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे ये एक तरीके से एक संरचना ऐसी बनी हुई है, लंबी सी एक संरचना बनी हुई है। ये यहाँ पे लिखा नहीं गया है, आप लोग लिख लीजिए इस संरचना को बना के कि इसे यष्टि के नाम से जाना जाता है। अब इस संरचना को फटाफट आप लोग बनाइए अपनी कॉपी में। क्या करने हैं आप लोग, संरचना को ऐसे ही बनाइए फटाफट थोड़ा सा, तभी ना जल्दी होगी। upsc में रिजल्ट तभी तो जल्दी मिलेगा। एक साल में रिजल्ट लेना चाहते हैं ना आप लोग, तो तभी तो एक साल में जल्दी से रिजल्ट आपको मिलेगा।
जब कुछ कर्म करेंगे तभी होगा भाई कल्याण, तभी कल्याण होगा ना। अब इसे यहाँ पे यष्टि लिख लो। अब इस यष्टि में आप लोग देखोगे ये जो यष्टि बनी है इसको मैं हटाता हूं। अब इस यष्टि में यहाँ पे इस तरीके की संरचना एक है, एक तरीके के तीन छत्र लगे हुए, तीन छत्र लगे हुए हैं और इनको लिख लीजिए, इन्हें क्या कहा गया? छत्र या छत्री के नाम से जाना गया। इसके नाम से जाना गया? छत्र या छत्री के नाम से जाना गया। अब ये तीन छत्र हैं तो तीन छत्र का मतलब क्या है? ये तीन जो छत्र हैं ये श्रद्धा, सम्मान और पवित्रता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। श्रद्धा का, सम्मान का, पवित्रता का तीन छत्र प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। तो स्तूप का एक अंग आपने देखा अंड, फिर से रिवाइज करवा देता हूं, ये उल्टे कटोरे की भांति संरचना है। दूसरी है हर्मिका, ये स्तूप का सबसे पवित्र भाग है। तीसरा आपने समझा यष्टि, यह एक छत्र के समान है, यष्टि आपने देखा। और ये यहाँ पे तीन छत्र बने हुए हैं, श्रद्धा, सम्मान और पवित्रता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। और क्या क्या अंग हैं इसको आइए देखते हैं। अब यहाँ पे ये संरचना आप लोग देख रहे होंगे, ये संरचना आप लोग देखिए, इसको ध्यान दीजिए। ये जो संरचना है इसे क्या कहा गया? इसे मेधी कहा गया। कई बार आपको मेथी भी मिलेगा किताबों में, लेकिन शुद्ध शब्द क्या है? शुद्ध मेधी है, मेधी, मेथी नहीं है। मेथी तो साग हो गया, तो मेथी को काट दीजिएगा। शुद्ध क्या है? शुद्ध है आपका मेथी है। जो किताबों में लिखा रहता है मेथी, वो गलत है। मेधी, मेधी यहां पे लिखा हुआ है मेधी, ये है शुद्ध। और मेधी का मतलब क्या होता है भैया? तो मेधी का मतलब होता है चबूतरा। मेधी का मतलब क्या होता है? मेधी का मतलब होता है चबूतरा। जैसे आपके घर के सामने जो मेन गेट है, मेन गेट के पास में चबूतरा बना होगा, तो यहाँ पे चबूतरे को किसके नाम से जाना गया? मेधी के नाम से जाना गया। और चबूतरे को यहाँ पे कई प्रकार की चार दीवारी से घेरा जाता है और इसी को किसके नाम से जाना जाता है? वेदिका के नाम से जाना जाता है। तो ये सांची का स्तूप है और सांची के स्तूप की ये जो वेदिका यहाँ पे बनी हुई आपको दिखाई पड़ रही है, ये वेदिका लकड़ी की बनी हुई है, ध्यान रखना, ये वेदिका लकड़ी की बनी हुई है। तो ये वेदिका किसने बनवाई है? पूरा स्तूप किसने बनवाया है? तो पूरा स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया है। लेकिन कालांतर में मैं एक बात और आपको बता दूं कि जब शुंग वंश का पराक्रमी शासक आया जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग, तो पुष्यमित्र शुंग ने इसी लकड़ी वाली वेदिका को तोड़वा दिया, इस पूरी वेदिका को तोड़वा दिया, जहां जहां भी ये वेदिका मिली सबको इस तरीके से तोड़वा दिया। ठीक है ना भाई लोग, अब वेदिका को तोड़वा दिया, लकड़ी की थी ये वेदिका, और इसके स्थान पर पुष्यमित्र शुंग ने क्या लगवाया, ये वेदिका पत्थर की बनवा दी। तो ये वेदिका अब क्या होगा, थोड़ा भव्य लगने लगेगी। ये सांची के स्तूप की वेदिका क्या होगा, अब भव्य लगने लगेगी, अब महत्वपूर्ण लगने लगेगी। तो ध्यान दीजिएगा, अब स्तूप का एक और अंग आपके सामने है और ये है प्रदक्षिणा पथ। ये किसके रूप में है, प्रदक्षिणा पथ के रूप में है। और प्रदक्षिणा पथ का मतलब क्या है, प्रदक्षिणा पथ का मतलब है परिक्रमा मार्ग। क्या है, परिक्रमा मार्ग। परिक्रमा स्तूप के चारों तरफ, पीछे भी आपको दिखाई नहीं पड़ रहा है लेकिन आप लोग देखते होंगे, वो छुपी हुई चीज है, हैं? यही है क्या, परिक्रमा मार्ग। और यहाँ पे तोरण भी लिखा हुआ है। स्तूप का एक मुख्य अंग जो है वो तोरण है। और तोरण का मतलब क्या है, तो तोरण का मतलब है प्रवेश द्वार। तो यहाँ पे लिख लीजिए प्रवेश द्वार। मुझे मालूम है कि आप लोग इस तरीके का चित्र बनाए होंगे अपनी कॉपी में, और जो हमने बताया इन बातों को आपने लिखा भी होगा, आपने इन बातों को लिखा भी होगा स्पष्ट रूप से। अब ये तोरण जो द्वार है इसी को प्रवेश द्वार के नाम से जाना गया। कई तोरण द्वार यहाँ पे हैं। आइए एक बार देखते हैं कि इस स्तूप में कितने तोरण द्वार हैं। स्पष्ट रूप से हम लोग देखते हैं कि इस स्तूप में कितने तोरण द्वार हैं, क्योंकि प्रवेश द्वार कितने भव्य होते थे, इसकी भव्यता को लेके आप लोग काफी उत्साहित हैं। आइए देखिए प्रवेश द्वार। तो ये पहला प्रवेश द्वार आपके सामने है, एंट्री गेट। देखिए कितना भव्य है ये, इस तरीके का ये है प्रवेश द्वार, ये है प्रवेश द्वार। यहाँ पे ऐसी संरचना, ऐसी संरचना ये बनी हुई है बीच में, और ये संरचना है प्रवेश द्वार। अब ये देखो कितनी भव्य लग रही है ये संरचना प्रवेश द्वार की। ठीक इसी तरीके का एक प्रवेश द्वार यहाँ भी है, दो आपको देखने को मिले ना। तो ये सामने से एंट्री हो रही, ये थोड़ा पीछे से एंट्री हो रही है। इसके अलावा यहां भी ये प्रवेश द्वार आपको दिखाई पड़ रहा है, देखिए जरा, और यहां भी आपको यह प्रवेश द्वार दिखाई पड़ रहा है। तो कुल इस सांची के स्तूप में चार प्रवेश द्वार आप भी देखोगे तो दिखाई पड़ रहा है, ऐसा नहीं कि मैं समझा रहा हूं, आप भी खुद फील करो इसको। ये चार तोरण द्वार हैं। कितने तोरण द्वार हैं? चार तोरण द्वार हैं, चार प्रवेश द्वार हैं। स्क्रीनशॉट, हाँ स्क्रीनशॉट। चलिए चार प्रवेश द्वार हैं, चार तोरण द्वार यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं, चार तोरण द्वार यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं, चार प्रवेश द्वार यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं। नोट कीजिए इसको, चार तोरण द्वार, चार प्रवेश द्वार यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं आपको, ठीक। तो इस तरीके से स्तूप का आप लोगों ने व्यापक अध्ययन किया। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये हुआ स्तूप, अच्छे से समझ में आप लोगों के आ गया होगा, बढ़िया से समझ में आ गया होगा। अभी इस स्तूप की कुछ कुछ जो उत्कीर्णन है, कुछ जो चित्रात्मक गतिविधियां हैं, उसको हम लोग देखेंगे। ये जो स्तूप आपने पढ़ा, सांची का स्तूप, इस पे जो चित्रात्मक गतिविधियां हैं, जो आख्यान है, उसको हम लोग देखेंगे अभी। तो थोड़ा सा निश्चिंत रहिए, अब थोड़ा पढ़ाई करते हैं। चलिए तैयार हो जाइए। अब कहा जा रहा है कि जो महात्मा बुद्ध हैं, महात्मा बुद्ध को प्रतीकों के रूप में प्रस्तुत किया जाना अब भी जारी रहा। सांची के स्तूप संख्या एक में आख्यान अधिक विस्तृत कर दिए गए। जो आख्यान है यानी महात्मा बुद्ध से संबंधित जो चित्रात्मक गतिविधियां हैं वो काफी ज्यादा हैं, इसीलिए जो स्तूप संख्या एक है इसे महास्तूप के नाम से जाना जाता है। इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। जो स्तूप संख्या एक है इसको महास्तूप के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसमें मुख्यतः जो चित्र बने हैं वो काफी भव्य हैं और इसकी जो आकृति है वो भी काफी भव्य है, इसीलिए इसे महास्तूप के नाम से जाना गया। किंतु स्वप्न प्रसंग का प्रस्तुतिकरण महारानी को लेटी अवस्था में और ऊपर से उतरते हुए हाथी के चित्रण द्वारा बहुत ही सरल तरीके से किया गया है। यानी इसमें खास करके जो स्तूप संख्या एक है इसमें जो माया देवी का चित्रांकन किया गया है उनको लेटे हुए दिखाया गया है। महारानी माया देवी कई बार यहाँ पे कहा गया है महारानी, ठीक। तो अगर इस शब्द का आप लोग प्रयोग करेंगे तो इसका मतलब ये है कि जो आपका एग्जामिनर है, जो एक्सपर्ट है, जो आपकी कॉपी को देख रहा है, वो समझेगा है तो Hindi medium का, लेकिन इसमें मैनर्स हैं।
तो आपको ये दिखाना है महारानी माया देवी। अगर इस शब्द को आपने लिख दिया, जैसे मान लो आप लिखते जा रहे हो, लिखते जा रहे हो गांधी को, गांधी को, गांधी को, ऐसा ऐसा, अब वहां पे आपने साथ में लिख दिया गांधी जी को, गांधी हमारे राष्ट्रपिता हैं, आपने जी नहीं लगाया, आपका नंबर कट जाएगा। आप लिख के देखिए, फिर मिलिएगा, बताइएगा कटा नंबर की नहीं कटा, एक बार मेंस दीजिए आप लोग, और गांधी को लिख के देखिए आपका नंबर कटता है या नहीं कटता। UPSC है, एक एक पक्ष पे ध्यान देती है। ये मैं आपको समय समय पे बताता रहूंगा, इससे आप में धीरे धीरे सुधार होगा, तो सुधार करते जाइए। कुछ ऐतिहासिक आख्यानों जैसे कि कुशीनगर की घेराबंदी, कुशीनगर की घेराबंदी, कुछ आख्यान इसमें हैं, जैसे कहा जा रहा है कि कुशीनगर की घेराबंदी, जो कुशीनगर था यही वो कुशीनगर है ना। कुशीनगर का कुछ क्षेत्र उत्तर प्रदेश, कुछ नेपाल की तराई में स्थित है, जो उस समय का कुशीनगर है उसकी मैं बात कर रहा हूं। कुशीनगर की घेराबंदी, बुद्ध का कपिल वस्तु भ्रमण, ये कपिल वस्तु तो पूरी तरीके से नेपाल की तराई में स्थित जो एक गणराज्य है, यहीं के तो शुद्धोधन थे, इसी गणराज्य के तो मालिक थे। अशोक द्वारा रामग्राम स्तूप के दर्शन आदि, जो अशोक था, अशोक रामग्राम जहां पे कोलियों का शासन था, कोलीय साम्राज्य था ये रामग्राम, कोलीय साम्राज्य था रामग्राम के कोलीय। यहाँ पे अशोक ने स्तूप का भी निर्माण करवाया था, रामग्राम स्तूप का निर्माण करवाया आदि को पर्याप्त विस्तार के साथ प्रस्तुत किया गया है। ये स्तूप काफी भव्य बनाए गए हैं, काफी विस्तृत इनका रेखांकन किया गया है। और क्या कहा गया, मथुरा में पाई गई इस काल की प्रतिमाओं में भी ऐसी ही विशेषताएं देखने को मिलती हैं। यानी जिस तरीके की विशेषताएं आपको सांची और इस रामगाम के स्तूप में देखने को मिलती हैं, उसी तरीके की विशेषताएं इस मथुरा में भी देखने को मिलती हैं। हालांकि उनके रूपाकृतिक यानी अंगों प्रत्यंगों के प्रस्तुतिकरण में कुछ अंतर है। मतलब जो विभिन्न प्रकार के इस कलाकृति में अंगों या प्रत्यंगों को बनाया गया, थोड़ा हो सकता है कि कहीं पे बढ़ा चढ़ा के या घटा बढ़ा के किसी चीज को बनाया गया हो, थोड़ा बहुत अंतर है, ज्यादा अंतर नहीं है। ठीक, अब यहाँ पे आप लोग देखिए, ये जो सांची स्तूप है, सांची स्तूप संख्या एक की कुछ आकृतियां यहाँ पे उत्कीर्णित की गई हैं। इसकी थोड़ा सा क्वालिटी घटा के हमें आपको दिखानी पड़ेगी, नहीं तो शायद पूरा चित्र ना देख पाए आपको, और इससे ज्यादा क्वालिटी।
क्या घटाएं। देखिए आप लोग, यहाँ पे एक हाथी की प्रतिमा बनी हुई है, यहाँ पे एक हाथी की प्रतिमा बनी हुई दिखाई गई है। ठीक, वही कुल मिला के सांची के स्तूप में महारानी माया देवी, जैसे हम महारानी शब्द का प्रयोग करें वैसे आप लोग भी थोड़ा सा सीख जाइए। महारानी माया देवी है को किस अवस्था में दिखाया गया, थोड़ा सा तो रिवीजन कीजिए हमारे साथ। लेटी हुई अवस्था में दिखाया गया और एक हाथी को दिखाया गया, तो इसको आप लोग समझिए थोड़ा सा। आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग पहुंचते हैं मथुरा की तरफ, सारनाथ की तरफ और गंधार की तरफ पहुंचते हैं। तीनों स्थान यहाँ पे हैं और इस परिप्रेक्ष्य में ये काफ़ी महत्वपूर्ण भी होंगे। बहुत सारे फैक्ट भी यहाँ पे हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी हैं। तो एक बार फिर आप लोग थोड़ा सा कंसंट्रेट हो जाइए। मथुरा, सारनाथ और गंधार। मथुरा, सारनाथ और गंधार। तो मथुरा तो आप लोग जान रहे हैं कि मथुरा को मथुरा के नाम से ही जाना जाता है। प्राचीन काल में यहाँ पे जो महाजनपद हुआ करता था सूरसेन, उसी की राजधानी मथुरा थी। दूसरा सारनाथ तो आप लोग जानते ही हैं जो वाराणसी में स्थित है। इसी सारनाथ को ऋषिपत्तनम या मृगदाव के नाम से भी जाना जाता है। इसी सारनाथ को ऋषिपत्तनम या मृगदाव के नाम से भी जाना जाता है। ये आपसे पूछेगा जरूर कि सारनाथ का दूसरा नाम क्या है। तो हमने सारनाथ के तीन नाम बताए, एक तो सारनाथ ही इसका नाम है और इसका एक दूसरा नाम और है, इसका दूसरा नाम है ऋषिपत्तनम, ऋषिपत्तनम, और दूसरा इसका नाम है मृगदाव। इसी सारनाथ का नाम है मृगदाव, इसका दूसरा नाम है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। और गंधार को आप लोग जान ही रहे हैं, गंधार महाजनपद के रूप में स्थापित था और जो गंधार था वो शिक्षा का सबसे प्राचीन केंद्र था। इसी की राजधानी तक्षशिला हुआ करती थी। यहीं का जो प्राचार्य था, जो आचार्य था, वो कौटिल्य था। और कौटिल्य को विष्णुगुप्त, चाणक्य, भारत का मैकियावेली इत्यादि नामों से जानते हैं। कई नाम थे चाणक्य के। और आपको एक बात और बता दूं, यह जो तक्षशिला है, ऐसा नहीं कि ये इतिहास का विषय, ये संस्कृति का विषय है, क्योंकि ये शिक्षा का क्षेत्र है और शिक्षा भी संस्कृति के अंतर्गत आता है, इसीलिए मैं इसको बता भी रहा हूं। अब ये जो तक्षशिला विश्वविद्यालय है, यह है भारत का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय।
सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय है। उसके बाद में गुप्तों के समय में आप लोग देखोगे तो ये नालंदा विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय आया, फिर उसके बाद में विक्रमशिला विश्वविद्यालय आया, फिर वल्लभी विश्वविद्यालय आया, फिर उज्जैनी विश्वविद्यालय आया। ये शिक्षा के सब केंद्र हैं, कई विश्वविद्यालय हमने बताए। तो प्राचीन काल में शिक्षा के केंद्र में आपको नाम दे देगा और पूछेगा निम्नलिखित में से कौन नहीं है, तो ये सब हैं शिक्षा के केंद्र के रूप में। उसी में से ये जो आपका यहाँ पे तक्षशिला विश्वविद्यालय था, उस समय इसमें तर्कशास्त्र की शिक्षा दी जाती थी, उस समय इसमें तलवारबाजी की शिक्षा दी जाती थी, उस समय इसमें लॉजिक यानी तर्कशास्त्र की शिक्षा दी जाती थी, घुड़सवारी की शिक्षा दी जाती थी, तलवारबाजी की शिक्षा दी जाती थी। और चंद्रगुप्त मौर्य को यही शिक्षा तो दी, घुड़सवारी की और तलवारबाजी। एक समय ऐसा आया कि काफी पारंगत हो गया वो, काफी पारंगत हो गया वो। तो पुराने लोगों का भी हार्दिक स्वागत है और जो नए लोग जुड़ रहे हैं उनका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करते रहिए, Unacademy history by Sanjeev Pandey के नाम से सर्च करें और ज्वाइन करें उसे। आइए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मथुरा के बारे में आपने जाना, सारनाथ के बारे में आपने जाना, गंधार कला के बारे में आपने जाना या गंधार क्षेत्र के बारे में जाना। कहा जा रहा है कि ईसा की पहली शताब्दी में, जो ईसा की पहली शताब्दी है यानी फर्स्ट सेंचुरी की बात हो रही है, बीसी की बात नहीं हो रही है, अब पहली शताब्दी की बात हो रही है, ईसा की पहली शताब्दी की बात हो रही है। और उसके बाद यानी दूसरी शताब्दी की बात हो रही, ईस्वी सन की बात होने लगी अब। के बाद उत्तर भारत में गंधार अब पाकिस्तान का क्षेत्र है, वह मथुरा व दक्षिण भारत में बेंगी, ये बेंगी ध्यान रखिएगा, ये बेंगी ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये कला के उत्पादन के महत्वपूर्ण लिखा है, कला के उत्पादन के, क्या लिखा है, कला के उत्पादन के महत्वपूर्ण केंद्र बन गए थे। जैसे गेहूं चावल का उत्पादन हो रहा हो, सही लिखा है, कुछ भी गलत नहीं लिखा है। यानी यहां पे ये लिखा जाता कि ये जो स्थान है बेंगी और गंधार, मथुरा, ये इस काल में कला के महत्वपूर्ण क्षेत्र थे, ऐसा लिख दिया जाता तो और अच्छा होता। और मथुरा गंधार में बुद्ध के प्रतीकात्मक रूप को मानव रूप मिल गया था। यानी जो महात्मा बुद्ध थे, अब इनको क्या किया, जो मथुरा कला शैली है और गंधार कला शैली है। अब मुख्य रूप से एक बात और ध्यान दीजिए, ये जो गंधार कला शैली है और मथुरा मथुरा कला शैली है, इसका विकास भारत में ऐसा नहीं कि बीसी में हुआ था।
अब ईस्वी की बात हो रही है यहाँ पे, वर्तमान में ईस्वी सन ही आप लोगों के बीच में चल रहा है, ठीक। आधुनिक कैलेंडर में आप आ गए, यानी शक संवत में आप आ गए। और शक संवत का विकास अठहत्तर ईस्वी में कुषाण वंश के शासक कनिष्क ने किया था और इस कनिष्का ने ही भारत में स्थापत्य की दो शैलियों का निर्माण किया। एक का नाम है मथुरा, एक का नाम है गंधार, जो आपके सामने है। मथुरा का निर्माण मथुरा में हुआ, इसलिए इसे मथुरा आर्ट स्टाइल के नाम से जाना गया। गंधार का जो मुख्य क्षेत्र है वो गंधार प्रदेश है, जो अब पाकिस्तान में स्थित है, इसीलिए इसे गंधार आर्ट स्टाइल के नाम से जाना गया। फर्स्ट सेंचुरी में इन कलाओं का विकास इन्हीं क्षेत्रों में हुआ। आइए देखते हैं कुछ खास बातों को। यहां पे महात्मा बुद्ध के प्रतीकात्मक रूप को बल मिला, यानी जो महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध की मूर्ति बनाई गई वो प्रतीकात्मक रूप उनका थोड़ा सा ज्यादा बनाया गया, मतलब वास्तविक रूप का चित्रांकन नहीं किया गया, प्रतीकात्मक रूप का चित्रांकन किया गया। जैसे इसमें आप गंधार आर्ट स्टाइल में प्रतीकात्मक का मतलब क्या, घुंघराले बाल दिखा दिए। महात्मा बुद्ध के घुंघराले बाल थे क्या? महात्मा बुद्ध सूट बूट पहनते थे क्या? तो इसीलिए तो कहा जा रहा है प्रतीकात्मक रूप का अंकन किया गया, वास्तविक रूप का अंकन नहीं किया गया। आप लोग समझिए ना इस बात को, यही तो कहा जा रहा है। बहुत आसान है इतिहास। गंधार की मूर्तिकला की परंपरा में बैक्टीरिया, अब ये इसमें क्यों ऐसा किया गया? क्योंकि ये जो गंधार आर्ट स्टाइल है इसमें मध्य एशिया का एक क्षेत्र है, आज भी तो अफगानिस्तान में स्थित है। इसी रास्ते से तो अलेक्जेंडर, सिकंदर, सेल्यूकस जितने भी विदेशी हैं सब आए और भारत के ऊपर आक्रमण किए। ये देखिए बैक्ट्रिया, पार्थिया और स्वयं गंधार की स्थानीय परंपरा का संगम हो गया। अब ये सब विदेशी विदेशी आर्ट स्टाइल हैं, गंधार है, पार्थिया है, बैक्टीरिया है, और इसका प्रभाव किस पे पड़ा? इस पे पड़ा। तो इस कला शैली में महात्मा बुद्ध की मूर्ति बनेगी तो उसमें निश्चित रूप से, स्वाभाविक रूप से महात्मा बुद्ध को सूट बूट पहने ही दिखाया जाएगा। जैसे आप लोग कुछ दिन न्यूयॉर्क चले जाएं तो न्यूयॉर्क के खेतों में भी सड़कें बनी हुई हैं, वहां पे देखिए किस तरीके से लाइट लगे हुई है। तो वहां से लौट के आएंगे तो यहाँ इंडियंस को क्या बताएंगे, अरे ऐसा वैसा सब, आपको ऐसा घर में भी लगेगा जैसे न्यूयॉर्क में आप रह रहे हैं ना। वहां पे भी घर पे भी कुछ काम ऐसा करने लगेंगे जो न्यूयॉर्क में करके आए हुए हैं। तो घर वाले कहेंगे अरे भैया लंदन से होके आया है। वो न्यूयॉर्क नहीं बोलेंगे, वो लंदन बोलते हैं उसको।
तो उसका प्रभाव आप पे पड़ेगा, उसी तरीके से प्रभाव इस गंधार पे पड़ेगा। मथुरा की मूर्तिकला की स्थानीय परंपरा इतनी प्रबल हो गई, लेकिन जो मथुरा कला शैली थी यह विदेशी कला शैली से प्रभावित नहीं हुई। ये जो ये विदेशी कला शैली है बैक्टीरिया परथिया, इससे प्रभावित नहीं हुई, इसलिए ये काफी स्वाभाविक आर्ट स्टाइल है। उत्तरी भारत के अन्य भागों में भी इसी मथुरा कला शैली का विस्तार हुआ, जबकि गंधार का विस्तार नहीं हो पाया, क्योंकि स्वाभाविक है इसमें जब महात्मा बुद्ध की मूर्ति इस तरीके से बनेगी तो इसको जो बौद्ध मतावलंबी हैं या राजा हैं वो स्वीकार ही नहीं करेंगे, तो विकास किसका होगा? इसका कम होगा, इसका ज्यादा होगा, क्योंकि ये स्वाभाविक है, ये वास्तविक है, और ये स्वाभाविक या वास्तविक नहीं है। इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है पंजाब में संघोल, एक स्थान है संघोल, ये सिंधु घाटी सभ्यता का भी प्रतिनिधित्व करता है। यह आपको पहली बार यहाँ पे मिला होगा, सिंधु घाटी सभ्यता में मैं इसको पढ़ाता हूँ। ये पंजाब में स्थित है संघोल, इसको लिख लीजिएगा, ये पंजाब में स्थित है संघोल, पंजाब में स्थित है संघोल। बैक्ट्रिया मतलब बल्ख, ये अफगानिस्तान में आज भी तो है। और, और यहीं से आप लोगों ने देखा होगा कि जो इंडो ग्रीक शासक हैं ये लोग आए थे और भारत के ऊपर आक्रमण किया था। मथुरा में बुद्ध की प्रतिमाएं यक्षों की आरंभिक मूर्तियों जैसी बनी हैं, लेकिन गंधार में पाई गई महात्मा बुद्ध की प्रतिमाओं में यूनानी शैली की विशेषताएं पाई जाती हैं। ये देखिए, गंधार कला शैली की खास बात क्या है, ये यूनानी कला शैली से प्रभावित है। और आगे थोड़ा सा बढ़िए, और क्या कहा जा रहा है, लेकिन गंधार में पाई गई बुद्ध की प्रतिमाओं में यूनानी शैली की विशेषताएं पाई जाती हैं। मथुरा में आरंभिक जैन तीर्थंकरों और सम्राटों, विशेषकर कनिष्क की बिना सिर वाली मूर्तियां एवं चित्र भी पाए गए हैं। एक महत्वपूर्ण बात, ये जो मथुरा आर्ट स्टाइल है, मथुरा आर्ट स्टाइल में जो कनिष्क है, जो कुषाण वंश का मुख्य शासक है, इसकी बिना सिर वाली मूर्ति एवं चित्र भी पाए गए हैं। क्या पाए गए? बिना सर वाले। ये इसको मेंशन कर लेना, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसका आप लोग मेंशन कर लेना, इसका आप लोग मेंशन जरूर कर लेना, ये बहुत महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए।
आगे देखिए, अब एक मुख्य बात है, वैष्णव। वैष्णव यानी वैष्णव धर्म से संबंधित, यानी भगवान विष्णु से संबंधित प्रतिमाएं, मुख्य रूप से विष्णु और उनके विभिन्न रूपों की प्रतिमाएं और शैव प्रतिमाएं यानी भगवान शिव से संबंधित जो प्रतिमाएं हैं, मुख्य रूप से उनके लिंगों और मुख्य लिंगों की प्रतिमाएं भी मथुरा में मिली हैं। अब आपने देखा कि महात्मा बुद्ध और उनकी प्रतिमाएं तो मथुरा से मिली ही हैं, लेकिन भगवान शिव और भगवान विष्णु से संबंधित प्रतिमाएं भी मथुरा से मिली हुई हैं, ध्यान रखना। लेकिन संख्या की दृष्टि से बुद्ध की प्रतिमाएं अधिक हैं, यानी मथुरा में बौद्ध धर्म का ज्यादा बोलबाला था। क्यों? अब एक कथन कारण का प्रश्न यहां से बन सकता है और बहुत मुश्किल हो जाएगा, बड़े बड़े लोगों के यहाँ पे पसीने निकल जाएंगे। अब वहां पे देखेंगे तो एक बार ऐसे एग्जाम हॉल में एक बार इधर उधर करेंगे, फिर हम्म जैसे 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 ऐसा लग रहा है पढ़ा हुआ है कहीं ना कहीं उसको, लेकिन भूल रहे हैं और पढ़ा कहीं नहीं है, लेकिन हाँ वहां पे दिखाने का प्रयास किया जा रहा है बच्चों द्वारा, छात्रों द्वारा। नहीं नहीं, कुछ याद करने का प्रयास किया जा रहा है, दिखाया जा रहा है कि हाँ कितने इंटेलेक्चुअल हैं हम, कितने बौद्धिक हैं हम, कुछ भूल रहा है, कुछ दूर हमसे जा रहा है, लेकिन पढ़ा है ही नहीं। पढ़ा नहीं है तो पढ़िए, रोका किसने है। अब ये देखो, वैष्णव धर्म के संस्थापक कृष्णा आ गए यहाँ पे। क्यों दानिश खान, ऐसे पढ़ेंगे क्या? हम विष्णु की बात कर रहे हैं तो ये कृष्णा की बात कर रहे हैं। हम्म बाबू साहब कैसे होगा कल्याण? सारी बात छोड़िए ना, वैष्णव धर्म विष्णु को केंद्र में रखिए बस, अभी बात की बात छोड़िए।
पर्यायवाची शब्दों पे मत जाइए, सीधे शब्दों पे आए आइए जो आपसे कहा जा रहा है। ठीक, <clears throat> आइए आगे बढ़ते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब मथुरा में वैष्णव धर्म यानी भगवान विष्णु और शैव धर्म यानी भगवान शिव की मूर्तिमा मूर्ति या प्रतिमाएं काफी कम मिली हुई है, जबकि महात्मा बुद्ध की मूर्ति काफी ज्यादा मिली हुई है। इसका मतलब मथुरा में उस समय, आज जैसे देखिए आप लोग तो हिंदू धर्म का बोलबाला ज्यादा है मथुरा में। आप मथुरा में जब शताब्दी एक्सप्रेस रुकती है, देखिए कितने मथुरा जंक्शन पे, वहां पे कितना अच्छा लगता है। वहां पे कुछ जो साधु संत चढ़ते हैं, उनका पहनावा, उनकी बोली, उनकी भाषा, राधे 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 चारों तरफ उधर है, राधे राधे, और उनका चंदन गजब का लगता है, बहुत अद्भुत लगता है उनका चंदन, उनका तिलक काफी स्टाइलिश होता है, वो उनको भव्य बनाता है। बहुत सारे ट्रस्ट हैं वहां पे, बहुत सारे मंदिर हैं, एक तरफ से मंदिरों की नगरी ही तो है वाराणसी की तरीके से। ठीक, ध्यान रहे यानी सनत रहे कि विष्णु, देखो विष्णु शब्द लिखा हुआ है तो आप लोग अन्य शब्दों पे अभी मत जाइए, अभी पर्यायवाची शब्दों पे मत जाइए, विष्णु की बात कीजिए। ठीक, विष्णु और शिव दोनों शब्द लिखे हुए हैं कि प्रतिमाएं उनके आयुधों, आयुध का मतलब क्या होता है? आयुध का मतलब होता है उपकरण यानी हथियार। आयुधों चक्र और त्रिशूल। अब ये देखो चक्र और त्रिशूल, ये चक्र किसका प्रमुख आयुध है यानी हथियार है? ये भगवान विष्णु का है। और त्रिशूल, त्रिशूल किसका है? त्रिशूल भगवान शिव का है। कि साथ प्रस्तुत किया गया है, क्या किया गया है? कि साथ प्रस्तुत किया गया है। जो मथुरा में भगवान विष्णु और भगवान शिव की मूर्ति या प्रतिमाएं बनी हुई हैं, उसमें भगवान शिव और विष्णु का अंकन उनके आयुधों यानी हथियारों के साथ किया गया है। और यहाँ पे आप लोग देखिए, जो भगवान शिव का आयुध है वो त्रिशूल है और भगवान विष्णु का जो आयुध है यह चक्र है, इसके साथ में इनका अंकन किया गया है। ठीक, बड़ी बड़ी प्रतिमाओं के उत्कीर्णन में विशालता भी दिखाई गई है। बहुत बड़ी बड़ी प्रतिमाएं यहाँ पे बनी हुई हैं। आकृतियों का विस्तार चित्र की परिधि से बाहर भी दिखाया गया है। चेहरे गोल हैं, यहाँ पे जो प्रतिमाएं बनी हुई हैं उनके जो चेहरे हैं वो कैसे हैं? गोल मटोल हैं और उन पर मुस्कान दर्शाई गई है। मुस्कानान, मुस्कुराहट।
अब थोड़ा सा मुस्कुराहट अगर इस प्रतिमा में होगी तो ये आपको लगेगा क्या? ये प्रतिमा स्वाभाविक आपको लगेगी। कैसी लगेगी? स्वाभाविक एक प्रतिमा मुझे याद नहीं आ रही है, वो कहाँ की प्रतिमा है भाई? अमेरिका में है या कहाँ पे है वो? मैं उसकी जो मुस्कुराहट का रहस्य है मुझे एक्चुअली याद नहीं आ रहा है, अमेरिका में है या कहाँ पे है वो प्रतिमा, विदेशों में ही बनी हुई है। उसकी मुस्कुराहट का रहस्य अभी भी पता नहीं चला है। उसे कोई भी कितनी दूर से देखेगा तो निश्चित रूप से वो लगेगा कि हाँ, वो जो प्रतिमा है बिल्कुल उसमें मुस्कुराहट है। तो अगर मुस्कान रहेगी, मुस्कुराहट रहेगी तो थोड़ा स्वाभाविक लगेगी, प्रतीकात्मक नहीं लगेगी। क्या लगेगी? स्वाभाविक लगेगी, ठीक। और स्वाभाविक लगेगी तो इसका मतलब उसमें थोड़ा सा उसके प्रति इंप्रेशन या आकर्षण ज्यादा होगा। स्वाभाविकता में आकर्षण ज्यादा होता है, प्रतीकात्मकता में उतना आकर्षण होता नहीं। अरे भाई प्रतीक है, ऐसा है वैसा है। थोड़ा स्वाभाविक होगी तो उससे इम्प्रेस होगा व्यक्ति, उस सौंदर्य से इम्प्रेस होगा। ठीक, आगे देखिए क्या कहा जा रहा है इसमें और क्या खास बात है। चेहरे गोल और मुस्कान दर्शाई गई है। मूर्तियों के आयतन का भारीपन कम कर दिया गया है, उनमें मांसलता दिखाई गई है। मांसलता दिखाई गई मतलब कमजोर नहीं दिखाया गया। जो भी मूर्तियां बनाई गई इसमें कमजोर इसमें अंकन नहीं किया गया। ठीक, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और देखते हैं और क्या खास बात कही गई है। यहाँ जो सारनाथ, जो मथुरा और गंधार में जो मूर्तियां मिली हैं उसकी और क्या विशेषता है। और देखिए, शरीर के वस्त्र स्पष्ट दृष्टिगोचर होते हैं, यानी जो पहनावा है, जो वस्त्र हैं वो।
हम्म, क्या हो गया भाई आप लोगों की आवाज़ को? हम्म, आपकी आवाज़ को क्या हो गया दादा लोग? हम्म, आप लोगों के फ़ोन में क्या हो गया था, साउंड क्यों नहीं आ रहा था? हम्म, अच्छा, मतलब एक मिनट तक आवाज़ गायब रही आप लोगों की, क्यों? एक मिनट तक आप लोगों की आवाज़ गायब हो गई थी। ऐसा मत किया कीजिए आप लोग, ठीक है। ठीक, चलिए आगे थोड़ा बढ़ते हैं। तो एक दो बातों को जान लीजिए। एक मिनट आप लोगों के पास आवाज़ नहीं जा पाई थी, मैं पहले ही कह रहा था, आप लोगों ने बताने में देर कर दिया, कोई बात नहीं, हो जाती है गलती आप लोगों से। आइए देखते हैं। चलिए, तो कहा जा रहा है कि पांचवीं और छठवीं शताब्दी में मूर्तियों के दो क्षेत्रों का जन्म हुआ, कला के दो क्षेत्रों का जन्म हुआ। एक जो क्षेत्र है वो सारनाथ है, जो हमने आपको बताया, और दूसरा जो क्षेत्र है वो कौशाम्बी है। इसके पूर्व मथुरा को खूब पढ़ा आप लोगों ने, ठीक, मथुरा को खूब पढ़ा। अब सारनाथ में पाई जाने वाली बौद्ध प्रतिमाओं में दोनों कंधों को वस्त्र से ढका हुआ दिखाया गया। थोड़ा समझ जरूर रहे होंगे, हम ऐसे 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 कर रहे थे वहां पे, तो यानी हम इशारा कर रहे थे कि जो वस्त्र हैं, जो कपड़े हैं, अब उन कपड़ों से क्या किया गया, इन दोनों कंधों को ढका हुआ दिखाया गया। कहाँ की ये विशेषता है, ये कहाँ के कला की विशेषता है? तो आप कहिए ये सारनाथ और कौशाम्बी के कला की विशेषता है। ठीक, आइए देखते हैं। अब यहाँ पे कुछ मूर्तियां हैं, आप इनको देखिए तो थोड़ा सा स्पष्ट होगा।
थोड़ा सा ध्यान को अपने संकेंद्रित करके देखिए, इधर थोड़ा सा केंद्रीकृत हो जाइए आप लोग। पूरी मूर्ति को मैं स्पष्ट रूप से आप लोगों के सामने दिखाने का प्रयास कर रहा हूं और निश्चित रूप से उसमें कामयाबी मिलेगी। आइए अब देखिए, ये महात्मा बुद्ध यहाँ पे ध्यानस्थ स्थिति में दिखाए गए हैं। ये गंधार तीसरी चौथी शताब्दी में महात्मा बुद्ध की बिल्कुल ध्यान मुद्रा में महात्मा बुद्ध को दिखाया गया। ये महात्मा बुद्ध यहाँ पे बोधिसत्व की मुद्रा में यहाँ पे दिखाए गए। ये गंधार की पांचवी छठा छठवीं शताब्दी में यह मूर्ति मिली हुई है। देखिए आप इसको, दोनों मूर्तियों को देखिए, दोनों मूर्तियों को आप लोग देखिए। हाँ ठीक है, आ गए हम पीछे, पीछे आ चुके हैं हम। देखिए आप, ठीक, ये बोधिसत्व के रूप में है और ये ध्यानस्थ महात्मा बुद्ध। अब यहाँ पे महात्मा बुद्ध और बोधिसत्व में आपको कुछ अंतर दिखाई पड़ रहा है। देखो महात्मा बुद्ध तो क्या है, वास्तविक महात्मा बुद्ध हैं, और ये क्या है, ये प्रतीकात्मक महात्मा बुद्ध हैं। तो बोधिसत्व वे लोग होते हैं जिनको ज्ञान की प्राप्ति हो चुकी होती है, लेकिन दूसरे के ज्ञान की प्राप्ति में सहायता करते हैं, जैसे हम लोग। ये है बोधिसत्व और ये है महात्मा बुद्ध। ये ध्यान की मुद्रा में यहाँ पे दिखाया गया है। और आप यहाँ पे देखिए, जब कोई व्यक्ति ध्यान की मुद्रा में होता है तो उसका एक आभा मंडल होता है। ये आभा मंडल यहाँ पे दिखाया गया है। अब आप लोग देखेंगे, किसी विष्णु भगवान को देखेंगे, इंद्र को देखेंगे या किसी भी देवता को देखेंगे, वहां भी एक आभा मंडल चलता है। अब ये शक्ति उसी व्यक्ति के पास में होती है, यह शक्ति जो व्यक्ति वास्तव में क्या होता है, कभी किसी का बुरा नहीं सोचता। धरती पे भी कुछ ऐसे व्यक्ति हैं, अभी भी हैं, जिनके सहारे ही तो देश चल रहा है, वो किसी के बारे में कुछ गलत सोचते ही नहीं। मध्यकालीन भारत में आप देखिए, शेख सलीम चिश्ती, मोइनुद्दीन चिश्ती, जिधर वो चलते थे उधर जमाना चलने लगता था। प्राचीन भारत में भी ऐसे लोग थे, आज भी ऐसे लोग हैं। तो ये आप लोगों ने देखा, दो चित्रांकन देखा। अब इसमें आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं।
थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और क्या कहा जा रहा है इन मूर्तियों के बारे में, वही हमने बताया। सिर के चारों ओर आभा मंडल बना हुआ है। देखा ना आभा मंडल आप लोगों ने? महात्मा बुद्ध के सिर के चारों ओर क्या बना हुआ है? आभा मंडल। ये है महात्मा बुद्ध की शक्ति का द्योतक है, ये उनकी पवित्रता का द्योतक है, ठीक, जिसमें अलंकरण सजावट बहुत कम किया गया है। आभा मंडल में कोई अलंकरण आपको नहीं देखने को मिलेगा, वहां पे कोई सजावट नहीं देखने को मिलेगी। जबकि मथुरा में बुद्ध की मूर्तियों में ओढ़ने के वस्त्र की कई तहें दिखाई गई हैं और सिर के चारों ओर आभा मंडल को अत्यधिक सजाया गया है। इन आरंभिक प्रतिमाओं की विशेषताओं का अध्ययन करने के लिए इन्हें मथुरा, सारनाथ, वाराणसी, नई दिल्ली भी आपके सामने है जो भारत की राजधानी है, जो 1912 में राजधानी बनी, चेन्नई जो मद्रास है, अमरावती जो महाराष्ट्र में है, चर्चा में रहता है, आदि के संग्रहालयों में देखा जा सकता है। यानी ये जो मूर्तियां मिली हैं ये इतने सारे संग्रहालयों में देखा जा सकता है वर्तमान में। जैसे कुछ संग्रहालयों के यहाँ पे नाम दिए हैं, मथुरा संग्रहालय में, सारनाथ संग्रहालय में, वाराणसी, नई दिल्ली, चेन्नई, अमरावती। कभी जाइएगा इन सारे संग्रहालयों में तो आप लोग खोजिएगा इन मूर्तियों को, वहां पे इन मूर्तियों को देखने को आपको मिल जाएगा। और क्या कहा जा रहा है? कहा जा रहा है गंगा घाटी से बाहर, यानी जो गंगा का क्षेत्र है, गंगा नदी घाटी है, उसके बाहर के स्थलों पर स्थित कुछ महत्वपूर्ण स्तूपों में से एक गुजरात में देव निमोरी का स्तूप है। अब देखो, इसको कभी नाम आप लोगों ने नहीं सुना होगा, अगर प्रश्न पूछ लेगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। खास बात तो ये है, आप लोग इस बात को क्यों नहीं समझते कि जो एक्सपर्ट होते हैं वो NCERT से ही प्रश्न बनाते हैं, वो किताबों से प्रश्न क्यों बनाएंगे? क्योंकि भारत सरकार की किताब है और भारत सरकार के यहाँ वो लोग नौकरी कर रहे हैं और आपको ही तो भारत सरकार की ही तो नौकरी करनी है, तो किताब नहीं पढ़ना है आपको, NCERT पढ़ना है। अब यह प्रश्न बन गया तो किसी भी किताब में आपको लिखा हुआ ही नहीं मिलेगा। ठीक, महत्वपूर्ण स्तूपों में से एक स्तूप है और ये गुजरात के देव निमोरी का स्तूप है। देव निमोरी का स्तूप है जो गुजरात में स्थित है। मतलब ऐसा नहीं है कि स्तूपों का निर्माण केवल गंगा घाटी यानी उत्तर भारत में ही किया गया, पश्चिम भारत में भी किया गया। और पश्चिम भारत में आपने देखा कि गुजरात में एक स्तूप मिलता है और गुजरात के देव नमोरी का स्तूप मिलता है। परवर्ती शताब्दियों में बहुत कम बदलाव आया है, अलबत्ता प्रतिमाएं छरहरे या पतले रूप में भी दिखाई गई हैं और वस्त्रों की पारदर्शिता प्रमुख सौंदर्यानुभूति बनी रहती है। यानी कहा गया कि प्रतिमाएं थोड़ा सा छरहरे, यानी जो वहां पे मांसलता को दिखाया गया, थोड़ा सा हैं, ये दिखाया गया कि खाते पीते घर के लोग हैं। यहाँ पे थोड़ा सा ये दिखाया गया कि नहीं, खाते पीते घर के तो लोग हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मोटे हो, अपना ध्यान नहीं रख रहे हैं। खाते पीते घर का मतलब क्या है? अब आजकल क्या माना जाता है इसको कि भाई अगर मोटे लोग हैं तो इसका मतलब आलसी लोग हैं, आलस्य से भरे हुए लोग हैं, अपना ध्यान नहीं रखते, कैसे हो गए मोटे? UPSC भी तो यही कहेगा, भाई आदमी काफी भारी भरकम है तो इसका मतलब वो अपना ध्यान नहीं रख रहा है, तो अपना ध्यान नहीं रखेगा तो देश का कैसे रखेगा? UPSC ये नहीं देखता कि आपका कलर क्या है, आप गोरे हैं, आप सांवले हैं। आप ये देखता है कि आप हष्ट पुष्ट हैं, स्वस्थ हैं, जो आपको काया मिली, जो आपको शरीर मिला वो बिल्कुल स्पष्ट है, ना कोई बीमारी है, ना कोई दिक्कत है, ना कोई परेशानी है। जो आपके पास है वो बिल्कुल आप उसको तरोताजा रख रहे हैं। तो आप स्वयं को तरोताजा रख रहे हैं, इसका मतलब UPSC को रखेंगे, इसका मतलब देश को रखेंगे। इससे इसको समझिए, आप इस भावना को समझिए, यही तो UPSC चाहता है। अब स्तूपों को हमने पढ़ा और स्तूपों के विभिन्न केंद्रों को हमने पढ़ा। अभी इसमें कुछ भाग बचा हुआ है। अभी ये जो मौर्योत्तर कालीन कला का पक्ष है इसमें कुछ भाग अभी बचा हुआ है। तो इसके बाद वाला भाग, आज वाले भाग में हम लोग अजंता, एलोरा, एलिफेंटा को नहीं पढ़ पाए और कल आप लोगों के सामने अजंता, एलोरा, एलिफेंटा की जो कला शैलियां हैं वो देखने को मिलेंगी, वो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगी। और ये दो तीन पेज का ये जो छूटा हुआ भाग है, कल हम लोग इसका भी अध्ययन करेंगे। तो आज की क्लास फिर यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे बंद करते हैं। तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक, आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आप लोगों को शुक्रिया। कल यहीं से हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक, कुछ पूछना तो नहीं है आप लोगों को?
कुछ पूछना तो नहीं, अगर पूछना हो तो जल्दी से पूछो, जैसा कि मैं आप लोगों को समय देता हूँ एक मिनट का रोज। अगर पूछना हो तो जल्दी से पूछ लो, मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को कुछ पूछना होगा। फिर भी अगर कुछ पूछना हो तो जल्दी से आप लोग पूछिए। हाँ, एलिफेंटा, एलोरा, अजंता कल हम लोग पढ़ेंगे, इनकी गुफाओं को हम लोग पढ़ेंगे, इनकी गुफाओं की चित्रकारिता को कल हम लोग अध्ययन करेंगे तो ज़्यादा ठीक होगा। अभी सब कुछ बचा हुआ है तो कल इसका अध्ययन करेंगे, इसीलिए कह रहे हैं कि कल और महत्वपूर्ण क्लास होगी आपकी। ठीक। अरे नहीं, ऐसा नहीं है, नींद तो आती ही नहीं। खास बात तो यही है कि नींद आती ही नहीं। हम्म, कुछ पूछना है? चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप लोग स्वतंत्र हैं, आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं।